Hello students and Jai Hind. I welcome you all to Magnet Brains. My name is Prateek Mishra and आज के लेक्चर में हम लोग विजयनगर एम्पायर का जो अपना डिस्कशन था उसे कंटिन्यू करेंगे। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने विजयनगर एम्पायर का जो कैपिटल था, जिसका नाम भी विजयनगर था या फिर Vijayanagara City, उसके बारे में हम लोगों ने बातचीत करी थी। उसके वेरियस कंस्ट्रक्शनल एस्पेक्ट्स पे हम लोग अपना डिस्कशन कर रहे थे। रॉयल सेंटर में मिली हुई दो इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स, जिसमें एक ऑडियंस हॉल और है और दूसरा है आपका महानवमी डिब्बा, उसके बारे में हम लोगों ने बातचीत कर कर अपना लेक्चर कंक्लूड किया था। आज वहीं से हम लोग अपनी बातचीत को आगे बढ़ाएंगे और हम लोग ये देखेंगे कि रॉयल सेंटर्स में और कौन कौन सी इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स मिली थी और उसके बाद में जो वेरियस एस्पेक्ट्स इस चैप्टर के बचे हुए हैं उसको भी हम लोग आज ही के सेशन में डिस्कस करेंगे। So without any further ado here we begin. आज का जो पहला टॉपिक आता है वो है other buildings in the royal centre. तो हम लोगों ने देखा था कि रॉयल सेंटर में आपको काफी सारे टेम्पल्स देखने के लिए मिले थे और उसके अलावा काफी सारी अदर बिल्डिंग्स भी देखने के लिए मिली थी, जिसमें से एक बिल्डिंग जिसको हम लोगों ने किंग्स पैलेस बोला था, उसमें उसके बारे में हम लोगों ने बातचीत करी थी। उसमें हमको एक ऑडियंस हॉल मिला था, उस पर हम लोगों ने बातचीत कर ली थी और दूसरा वहां पर हमको एक और स्ट्रक्चर देखने को मिला जिसका नाम था महानवमी डिब्बा, उसके बारे में हम लोगों ने बातचीत कर ली थी। आज उसी डिस्कशन को आगे बढ़ाते हुए पहला जो टॉपिक हम लोग देखेंगे other buildings in the royal centre. इनके अलावा आपका जो ऑडियंस हॉल है या महानवमी डिब्बा है, इसके अलावा और कौन कौन सी इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स वगैरह मिली थी उसको हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। तो जो बची हुई बिल्डिंग्स वगैरह हैं उनमें one of the most beautiful building, सबसे खूबसूरत बिल्डिंग्स में से एक बिल्डिंग है जिसका नाम है लोटस महल। अब इसका एक्चुअल नाम क्या है वो तो हम लोगों को नहीं पता, वो हिस्टोरियंस नहीं जानते कि इसका एक्चुअल नाम क्या है, मगर इसको ये नाम जो है लोटस महल ये अंग्रेजों ने दिया था नाइनटीन सेंचुरी में। अब आज की तारीख में हिस्टोरियंस इस बात को लेकर श्योर नहीं है कि एक्चुअल में इस बिल्डिंग का इस्तेमाल किस काम के लिए किया जाता था, इसका पर्पस क्या था। मगर मैकेंजी, जो कर्नल मैकेंजी थे जिन्होंने सबसे पहले हम्पी पे काम किया था, उन्होंने यहां पर जो मैप्स वगैरह ड्रॉ किए थे उसके बेसिस पर हिस्टोरियंस एक अंदाजा लगाते हैं कि शायद लोटस महल का इस्तेमाल एक काउंसिल चैंबर के तौर पर किया जाता था। काउंसिल चैंबर वो जगह होती है जहां पे राजा अपने एडवाइजर्स के साथ में बैठता है और डे टू डे एक्टिविटीज वगैरह जो करना होती है उनको करता है। दरबार लगाना एक अलग चीज होती है, मगर अगर आपको अपने कुछ बस पर्टिकुलर कुछ इंपॉर्टेंट मंत्रियों के साथ में बैठकर अगर किसी चीज के ऊपर मंत्रणा करनी है, कुछ बातचीत वगैरह करनी है, तो उसके लिए आपको कोई जगह तो चाहिए जहां पर आप ये सारी चीजें कंडक्ट कर सको। तो हो सकता है शायद उस पर्टिकुलर जगह को जहां पर ये सारी चीजें की जाती हैं उसको बोला जाता है काउंसिल चेंबर। अब लोटस महल का जिस तरीके का स्ट्रक्चर है, जिस तरीके से इसको बनाया गया है, इसके फीचर्स वगैरह को देखकर लगता है कि शायद राजा अपने इंपॉर्टेंट मिनिस्टर से मिलने के लिए और काउंसिल चेंबर के, के लिए इस जगह का इस्तेमाल करता था या फिर काउंसिल चेंबर के तौर पर इस जगह का इस्तेमाल किया करता था। चलें पहले तो लोटस महल की फोटोग्राफ देख लेते हैं।
ये जो है लोटस महल है, बहुत खूबसूरत बिल्डिंग है। आज भी इतने वक्त के बाद in spite of the fact कि पूरे के पूरे शहर को नेस्तनाबूद कर दिया गया था, सैक कर दिया गया था, ये बिल्डिंग बची रह गई और अच्छी खासी कंडीशन में बची रह गई। बाकी फिर इसका अच्छे से रिस्टोरेशन वगैरह भी किया गया है, तो ये आज की तारीख में इस पर्टिकुलर स्थिति में हमको देखने के लिए मिलती है। तो ये इसको अंग्रेजों ने नाम दे दिया लोटस महल। विजयनगर अंपायर में लोग इसको क्या कहा कहते थे इसके बारे में हमको कोई खास अंदाजा नहीं है, या फिर जो अटकलें हैं उस पर हम लोग बहुत पुख्ता तौर से कुछ कह नहीं सकते। और इसके कुछ अलग अलग डायरेक्शन से फोटोग्राफ देखिए। ये एक और फोटो है, ये इसके अंदर के फीचर्स वगैरह हैं। अंदर से जो फोटोग्राफ खींचा गया उससे ये समझ में आ रहा है कि कितना मैसिव है, कितना बड़ा स्ट्रक्चर बनाया गया है पूरा का पूरा। ये देखिए, एक बाहर से इसके जो ये पोर्शन है, इसके स्ट्रक्चर्स वगैरह देखिए, इसको किस तरीके से बनाया गया है। जो सिमेट्री है उस पर ध्यान दीजिएगा कि कितना ज्यादा सिमेट्री है। अंदर वाला जो पोर्शन और बाहर वाला जो पोर्शन है एग्जैक्टली सिमिलर, एग्जैक्टली पैरेलल है एक दूसरे के। सिमिलर तो है ही, मगर साथ ही साथ वो पैरेलल है, तो उसके कारण आपको जो एक इंप्रेशन पड़ रहा है वो बहुत बढ़िया बनता हुआ दिख रहा है। अब इसको बनाने में आर्किटेक्चर वगैरह का बहुत इस्तेमाल, जो आर्किटेक्चर है उसकी बहुत फाइनीज लगी होगी। आप ये कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा एफर्ट्स के साथ में जो है इसको तैयार किया गया होगा, एवं ही इसको नहीं बनाया गया, इसमें काफी जो है आपके स्किल्ड आर्किटेक्ट्स वगैरह को लगाया गया होगा। चले आगे बात करते हैं। जो इसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बिल्डिंग आती है वो है एक स्पेक्टेकुलर टेंपल जिसका नाम है हजारा रामा टेंपल या फिर हजार रामा टेंपल। जनरली इसको हजारा रामा टेंपल इंग्लिश में लिखा जाता है, अगर आप हिंदी में प्रोनाउंस करोगे तो हजार रामा टेंपल या हजार राम टेंपल बनता है। ये अपने आप में शायद विजयनगर अंपायर, इनफैक्ट इंडिया की बात कर ली जाए, इसके सबसे खूबसूरत मंदिरों में से एक है। इसका आर्किटेक्चर इतना ज्यादा जबरदस्त है, इतना ज्यादा सुंदर है, इतना ज्यादा आपका ऑ इंस्पायरिंग है कि इंसान की आंखें जो है फटी की फटी रह जाती हैं, देखकर समझ नहीं आता कि आखिर इतना शानदार कंस्ट्रक्शन कैसे किया गया होगा। आगे मैं आपको फोटोग्राफ्स वगैरह भी दिखाऊंगा, मगर ये बहुत खूबसूरत मंदिर है, हजार राम टेम्पल के नाम से ये मंदिर है। और इसका जिस तरीके से कंस्ट्रक्शन किया गया है, जिन जिन बातों का ध्यान रखा गया और जितनी अच्छी कंडीशन में ये मिला है, उससे ये समझ में आता है कि शायद ये सिर्फ राजा और उसकी फैमिली के इस्तेमाल के लिए बनाया गया था। राजा और उसकी फैमिली ही यहां पर पूजा अर्चना कर सके, उसको ध्यान में रखकर इस पर्टिकुलर हजार राम टेम्पल को या हजारा रामा टेम्पल को जो है बनाया गया था। ये इसके पूरे कंस्ट्रक्शनल एस्पेक्ट्स को देखकर समझ में आता है। अब जो सेंट्रल श्राइन है, यानी कि जो इष्ट देवता या जो मुख्य देवता है, उनकी मूर्तियां तो खैर यहां से गायब है। वो जब सिटी को सैक किया गया होगा तो तब शायद उसके बाद में मूर्तियां वगैरह यहां से इन्वेडर्स ले गए होंगे या तोड़ दिया होगा। तो सेंट्रल श्राइन की मूर्तियां या इमेज जो है वो तो गायब है, मगर जो पैनल्स वगैरह हैं, जो दीवारों पर नक्काशियां की गई हैं, जो बाकी जो कंस्ट्रक्शनल फीचर्स हैं, वो सबके सब सर्वाइव कर गए। इन्वेडर्स ने कम से कम इनको जो है नुकसान नहीं पहुंचाया या पूरी तरीके से आप उसको तोड़ नहीं पाए। अब पूरा का पूरा जो आपका सिटी वगैरह है, हालांकि डिस्ट्रॉय कर दिया गया था, सिटी को सैक कर दिया गया था। किस्मत ये थी कि हजार राम टेम्पल जो है काफी ठीक ठाक स्थिति में बचा रह गया, पूरी तरीके से टूटा नहीं। मगर इस सब के और जो बिल्डिंगों को तोड़ा भी गया तो उसके बाद भी जो आपका बिल्डिंग बनाने का जो ये ट्रेडिशन था ये खत्म नहीं हुआ। और नायकाज वगैरह ने जो अपनी छोटी छोटी इंडिपेंडेंट किंगडम्स वगैरह बनाई, पूरा विजयनगर अंपायर टूट गया तो उसके बाद ये नहीं हुआ कि इन्वेडर्स ने हर चीज पर कब्जा कर लिया था, नायकाज ने अपनी खुद की इंडिपेंडेंट किंगडम्स वगैरह स्टैब्लिश कर ली। उसमें जो ये ट्रेडिशन है कि विजयनगर अंपायर में इतनी स्पेक्टेकुलर बिल्डिंग्स वगैरह बनाई जाती थी, इस ट्रेडिशन को कंटिन्यू किया गया और नायकाज ने आगे भी जो है काफी सारी बिल्डिंग्स वगैरह बनवाई। तो in spite of the fact कि विजयनगर अंपायर जो है खत्म होता है, विजयनगर का जो शहर है उसको सैक कर दिया गया, जो लुटेरे थे या जो इन्वेडर्स थे उन्होंने पूरे के पूरे शहर को जो है डिस्ट्रॉय किया, बिल्डिंगों को ऐसा तोड़ा गया, काफी सारी चीजें हुई। मगर उसके बाद भी जो एक इंपॉर्टेंट चीज है कि जो ये बिल्डिंग बनाने का जील है, जो ये ट्रेडिशन था कि आप ऐसी खूबसूरत स्पेक्टेकुलर बिल्डिंग्स वगैरह बनाओगे, ये खत्म नहीं हुआ और इसको नायकाज ने आगे कंटिन्यू करा। आज भी नायकास की बनाई हुई काफी सारी बिल्डिंग सर्वाइव कर जाती हैं, जिनको देखकर समझ में आता है कि ये विजयनगर अंपायर का जो कंस्ट्रक्शन फीचर्स हैं उनके बेसिस पे बनाई गई थी। अब मैं आपको फोटोग्राफ्स वगैरह दिखाता हूं हजार राम टेम्पल के, जो रॉयल सेंटर के अंदर बना हुआ था, स्पेसिफिकली राजा के इस्तेमाल के लिए बना हुआ था। और क्यों मैं इस बात को कह रहा हूं कि हिंदुस्तान के सबसे खूबसूरत मंदिरों में से एक है, वो आपको समझ में आएगा। देखिए ये बाहर से इसका पूरा कंस्ट्रक्शनल एस्पेक्ट्स है। ये पूरा का पूरा जो मंदिर है प्रिजर्व करने के बाद में आज की तारीख में इस स्थिति में देखने के लिए मिलता है। पत्थरों की मदद से इसको पूरा का पूरा कंस्ट्रक्ट किया गया। अब इसके बाहर से जो है कंस्ट्रक्शनल फीचर्स वगैरह देखिए, तो ये जो है हजार रामा टेम्पल बाहर से कुछ इस तरीके से दिखता है। अंदर से देखते हैं, अंदर इसकी जो दीवारें हैं उस पर एक भी दीवार ऐसी नहीं है जो प्लेन है या फिर पत्थर ऐसा नहीं है जिसके ऊपर नक्काशी ना की गई हो। और नक्काशी भी ऐसी कि आपको मतलब देखकर जो है आ, मजा आ जाए, इतना जो है खूबसूरत तरीके से जो है नक्काशियां की गई हैं। अब ये जो आपको पिलर देखने के लिए मिल रहा है, बेसिकली ये पिलर नहीं है, ये पत्थर के पत्थर के ब्लॉक्स लगाए गए हैं और उसके ऊपर नक्काशियां कर करके पत्थर इस तरह से काटा गया है कि वो आपको पिलर का एक इंप्रेशन दे रहा है इस तरीके से। ये जो है पिलर्स नहीं है, ये जो है आपका एक पिलर है जिसके ऊपर भी नक्काशी की गई है, मगर ये एक पत्थर इस तरह से काटा गया है कि वो आपको पिलर्स का इंप्रेशन दे रहा है। अब इसको देखकर फिर अब ये मतलब आप तारीफ किए बिना नहीं रह सकते, आप इंप्रेस हुए बिना नहीं रह सकते कि कितना जो है मेहनत इसमें लगी होगी, कितना जो है इसमें एफर्ट डाला गया होगा। और तस्वीरें देखते हैं। ये जो है आपका मेन श्राइन वगैरह की तरफ जाने का रास्ता है। अब ये पूरे के पूरे जो पिलर्स वगैरह हैं इनको देखिए, इनके ऊपर जो नक्काशियां की गई हैं उनको देखिए। यहां से आपका गर्भगृह वगैरह में आप जाते हो, मेन डाइटी अंदर रखे जाते रहे होंगे जिनकी मूर्तियां आज की तारीख में गायब है। मगर कंस्ट्रक्शन देखिए, पूरा का पूरा जो कंस्ट्रक्शन है किस तरीके से किया गया और इस सब पत्थर को काट काट के बनाया गया है। टोटल जो है स्टोन की की मैसनरी वगैरह जो है उससे बनाया गया है। गारे का काम ऐसा इस्तेमाल नहीं, नहीं लिया गया है। इंटरलॉकिंग आपको देखने को मिली रही है यहाँ पे किस तरीके से पूरे के पूरे जो है ये कंस्ट्रक्शनल फीचर्स इस तरीके से हैं। और देखते हैं, ये देखिए, ये एक पिलर की फोटोग्राफ है। इसमें आप ध्यान से देखेंगे तो इस पूरे के पूरे पिलर में ऊपर से लेके नीचे तक में एक, दो, तीन देवी या देवताओं को नक्का, की नक्काशी की गई है। उसके बीच में जो है आपने और चीजों को डाला है। इस तरीके से एक एक छोटी छोटी बात के ऊपर जिस तरीके से ध्यान रखा गया है, यह अपने आप में बताता है कि कितनी मेहनत से जो है ये टेंपल बनकर तैयार हुआ होगा। और देखते हैं, ये देखिए, ये एक और फोटोग्राफ है। ये आपका गर्भगृह में जाने के लिए अंदर का रास्ता, ये आपके चार पिलर्स और ये उसके आसपास का पूरा स्ट्रक्चर। तो ये अपने आप में एक और इंस्पायरिंग नजारा है और इसीलिए मैं कहता हूं कि हिंदुस्तान के बनाए गए सबसे खूबसूरत मंदिरों में से एक जो है हजार रामा टेम्पल था। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक आता है वो है the sacred centre. तो हम लोगों ने अभी तक अर्बन सेंटर की बातचीत कर ली थी अपने पास्ट लेक्चर में और रॉयल सेंटर की बातचीत हम लोगों ने पास्ट लेक्चर में शुरू करी थी, तो उसको भी हम लोगों ने कंक्लूड किया है। अब हम लोग बातचीत करेंगे सेक्रेड सेंटर की। तो जितनी बातचीत हम लोगों ने अब तक करी है उसमें हमको एक बात समझ में आ रही है, चाहे आप अर्बन सेंटर में देख लें चाहे आप रॉयल सेंटर में देख लें, वहां पर आपको मंदिर वगैरह देखने के लिए काफी मात्रा में मिल रहे हैं। वो भी तब जब वहां पर एज सच पूजा पाठ का कोई स्पेसिफिक काम हो नहीं रहा था। ठीक है, लोग आपके धार्मिक रहे होंगे, थोड़ा बहुत आप अपना आते जाते सर झुका के निकल जाते होंगे, कुछ आपके अनुष्ठान वगैरह भी होते रहे होंगे वहां पे, मगर वो बेसिकली शहर के वो क्षेत्र थे जिनका स्पेसिफिक काम कुछ और था। अर्बन सेंटर में आपने व्यापार करना है और शहर की दूसरी गतिविधियां करनी है। रॉयल सेंटर से आपको राजकाज चलाना है, मगर उसके बाद भी मंदिरों का प्रेजेंस, श्राइन्स श्राइन्स का प्रेजेंस आपको बताता है कि इनका इंपॉर्टेंस कितना ज्यादा था, सोसाइटी के ऊपर रिलीजन का कितना प्रभाव था। अब एक स्पेसिफिक वो इलाका जो स्पेसिफिकली जो है रिलीजन को डेडिकेट करके ही जो है रखा गया था, उसके बारे में हम लोगों ने बातचीत करनी है। तो सेक्रेड सेंटर Vijayanagara City का वो पार्ट है जो स्पेसिफिकली डिवोटेड था ईश्वर की आराधना के लिए, मन, मंदिरों के कंस्ट्रक्शंस के लिए और टेम्पल्स वगैरह के लिए। अब उस पर हम लोग थोड़ी सी बातचीत करेंगे। तो पहला जो टॉपिक इसमें आता है वो है चूजिंग अ कैपिटल। ये जो पूरा का पूरा क्षेत्र है जहां पर आपको Vijayanagara City देखने के लिए मिलती है या फिर एज सच विजयनगर अंपायर आपको पूरा शहर का जो पूरा का पूरा क्षेत्र देखने के लिए मिलता है, इस पूरे के पूरे इलाके में आप देखोगे तो विजयनगर के अंपायर के पहले यहाँ पे जो रूलर्स गए हैं, पल्लवाज ने यहाँ रूल किया है इन इलाकों पे, चोलाज ने रूल किया है, चालुक्याज ने रूल किया है, होयसालाज ने रूल किया है। तो ये विजयनगर अंपायर के कंट्रोल में जो सारा टेरिटरी आता था वो उनके पहले इन टेरिटरीज के कुछ कुछ हिस्सों में कौन कौन सी डायनेस्टीज यहाँ पे रूल कर कर जा चुकी हैं उनके नाम हम लोगों ने देखे। अब इन सारे डायनेस्टीज के साथ में खास बात यह थी कि इन्होंने टेम्पल आर्किटेक्चर के ऊपर बहुत इंफेसिस किया था। टेम्पल बिल्डिंग ये के ऊपर कोई इन्होंने काफी पैट्रोनेज दिया था। तो हम लोग ये नहीं कह सकते कि विजयनगर अंपायर ने आके यहाँ पे एकदम से मंदिर बनवाना चालू कर दिया। इनके पहले की जो डायनेस्टीज थी उन्होंने भी बड़े स्पेक्टेकुलर मंदिर बनाए और वो सर्वाइव कर गए, आज तक जो है उनमें से काफी सारे मंदिर बचे हुए हैं। तो ये जो टेम्पल बिल्डिंग का की आपकी पूरी की पूरी आप कह सकते हैं ट्रेडिशन थी और रॉयल पैट्रोनेज जो था कि राजा वगैरह जो है या फिर आपके रूलर्स वगैरह जो हैं ये बड़े बड़े स्पेक्टेकुलर मंदिरों का कंस्ट्रक्शन करवाते थे, ये विजयनगर अंपायर के पहले से चले चली आ रही प्रथा थी।
कई लोग ऐसा भी मानते हैं कि ये पूरा का पूरा इलाका जहां पे विजयनगर की सिटी बसाई गई थी, इस पूरे जगह को चूज ही इसलिए किया गया था इस सिटी बनाने के लिए क्योंकि यहां पर पहले से दो इंपॉर्टेंट मंदिर या फिर दो इंपॉर्टेंट श्राइन थी, पहला विरूपाक्ष टेम्पल और दूसरा पंपा देवी टेम्पल। क्योंकि ये यहां पर पहले से एग्जिस्ट करते थे और लॉर्ड विरूपाक्ष जो हैं वो भी विजयनगर एम्पायर में एक बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका रखते हैं। पंपा देवी जो हैं, जिनको देवी दुर्गा का एक अवतार माना जाता है, वो भी जो है एक इंपॉर्टेंट रोल अदा करती हैं। और इस पूरे इलाके में इन दोनों के मंदिर या फिर जो श्राइन्स एग्जिस्ट करते थे, इसीलिए इस बात का ध्यान रखते हुए इस पर्टिकुलर इलाके में जो है आपने पूरा का पूरा आपका कैपिटल जो है बसाने का निर्णय लिया था। कई आपके जो विजयनगर अंपायर के किंग्स हैं, ये इनफैक्ट ये बोलते थे कि भाई हम लोग जो रूल कर रहे हैं वो भगवान विरूपाक्ष के बिहाफ, बिहाफ पे कर रहे हैं। यानी कि इनका कहना यह था कि असली राजा जो है वो भगवान विरूपाक्ष हैं, भगवान विष्णु का एक अवतार है, एंड हम तो जो है उनके बिहाफ पर रूल कर रहे हैं। ये आपको ऐसे भी पता चलता है कि जितने भी रॉयल ऑर्डर साइन किए जाते थे, जिसमें राज आज्ञा जिसको आप कहते हो, उसमें जितने भी रॉयल ऑर्डर साइन होते थे और राजा का साइन और सील लगता था, वहां पर कृष्णदेव राय या फिर जो दूसरे आपके रूलर्स थे वो अपने नाम से साइन नहीं करते थे, वहां पर राजा के नाम के साइन की जगह पर आता था श्री विरूपाक्ष, और ये साइन किया जाता था कन्नड़ की स्क्रिप्ट में। तो भगवान विरूपाक्ष के नाम पर आप रूल कर रहे हो, भगवान विरूपाक्ष के नाम पर आप सारे के सारे ऑर्डर साइन कर रहे हो, इससे दो बातें समझ में आती हैं। पहला तो ये कि ये कितने ज्यादा लेवल पर डिवोटेड थे, दूसरा ये कि रिलीजन, फिर वही बात आ जाती है कि कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल विजयनगर अंपायर में प्ले करता था। तो ये बात अपने को यहां से समझ में आती है। रूलर्स जो हैं इनफैक्ट अपने आप को भगवान से जुड़ा हुआ दिखाने के लिए काफी सारी चीजें किया करते थे। रूलर्स अपने आप को ईश्वर से एसोसिएट करने के लिए और भी बहुत सारी चीजें किया करते थे। विजयनगर अंपायर के साथ में एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात निकल कर आती है कि यहां पे रूलर्स अपने आप को एक और नाम देते थे, वो था हिंदू सुरा सुरात राणा। हिंदू सुरात राणा, हिंदू सुरात राणा में जो सुरात राणा शब्द है, ये अरबिक शब्द जो सुल्तान होता है, एक अरबी शब्द जो सुल्तान है, उसको संस्कृत में जब आप बोलोगे, उसका जब संस्कृताइजेशन आप करोगे तो सुल्तान से वो बन जाता है सुरात राणा। अभी तक हम लोगों ने ये देखा था कि जो इन्वेडर्स आए थे वही जो हैं बाहर से कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ अपना लेकर आए थे और इंडिया से कुछ अडॉप्ट कर रहे थे और एक आपको चीजें देखने को मिल रही थी। मगर पहली बार अब अपने को एक एग्जाम्पल देखने को मिल रहा है कि एक इंडिजिनस इंडियन अंपायर है वो, वो जो है बाहर से आए हुए ट्रेडिशंस में से कुछ चीजों को लेकर इंडियन ट्रेडिशंस में मिला रहा है। अभी तक बाहर के लोग हमसे कुछ सीख रहे थे या हमारी चीजों को ले रहे थे, अब हमारे यहां बैठे हुए लोग बाहर से आई चीजों में से कुछ चीजों को जो है ले रहे हैं। तो हिंदू सुरात राणा, जिसमें सुरात राणा जो है ये सुल्तान शब्द का संस्कृत संस्कृताइजेशन है, ये कई बार आपके जो रूलर्स हैं अपने लिए इन शब्दों का भी इस्तेमाल किया करते थे। इसका मतलब बनता है हिंदू सुल्तान। ये कई लोगों का मानना यह है कि विजयनगर एम्पायर की कैटेगरी में जो आपकी मुस्लिम पॉपुलेशन आ गई है उनको जो है उन अपील करने के लिए कि जिस तरह से आपके सुल्तान होते हैं तो हम भी जो है आपके सुल्तान ही हैं, तो आप हमें उसी तरह से ट्रीट करें, अपील करने के लिए जो है शायद इस तरीके के टाइटल्स वगैरह अडॉप्ट किए गए थे। चलें आगे बढ़ते हैं।
अब जैसा कि हम लोगों ने देखा कि विजयनगर अंपायर आने के पहले से यहाँ पर जो अलग अलग रूलर्स थे उन्होंने टेम्पल कंस्ट्रक्शन काफी मात्रा में करवाया था। तो विजयनगर अंपायर के जो रूलर्स थे इन्होंने अर्लियर ट्रेडिशंस वगैरह से कि आप खूब मंदिर वगैरह बनवा बनवा रहे थे और रॉयल पैट्रोनेज दे रहे थे मंदिर बनवाने को, इस ट्रेडिशन को इन लोगों ने भी अडॉप्ट किया और ना सिर्फ अडॉप्ट किया, मंदिरों को पैट्रोनेज दिया, मगर इसमें काफी सारे इनोवेशंस वगैरह डाले और इस पूरी की पूरी प्रथा को काफी ज्यादा डेवलप किया। अब होने ये लगा इन लोगों के टाइम पीरियड में, विजयनगर अंपायर के टाइम पीरियड में रॉयल पोर्ट्रेट्स वगैरह जो थे मंदिरों में डिस्प्ले किए जाने लगे, यानी कि राजाओं के जो आपके रॉयल पोर्ट्रेट्स वगैरह थे वो मंदिरों में लगाए जाने लगे, एक इंडिकेशन देने के लिए कि राजा जो है वो आपके ईश्वर का दास है और वो ईश्वर के नाम पर रूल कर रहा है। ये फिर एक स्ट्रेटेजी है जिसके तहत आप आपके जो सब्जेक्ट्स वगैरह हैं उनकी लॉयल्टी को विन करते हो और रेबिलियंस वगैरह को कम करते हो, क्योंकि लोग ईश्वर में काफी मानते हैं, आप अपने आप को प्रोजेक्ट कर रहे हो ईश्वर के दास के तौर पर या ईश्वर के रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर, इसके लिए आप सिंबल्स के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हो कि अपना पोर्ट्रेट आपने मंदिर में कहीं पर लगवा दिया, मेन देवता के आसपास नहीं, गर्भगृह के बाहर कहीं पे आपने इस तरीके से अपने रॉयल पोर्ट्रेट्स वगैरह लगा दिए, या फिर आपके पहले जो रूलर्स गए उनके रॉयल पोर्ट्रेट लगा दिए, एक इंडिकेशन देने के लिए कि आप उस परिवार से आते हो जिसके जो राजा का या जो ईश्वर का जो है दास है, या राजा जरूर है मगर वो ईश्वर के बिहाफ पर रूल कर रहा है, इस तरीके से दिखाने के लिए। तो एक तो रॉयल पोर्ट्रेट्स वगैरह जो थे वो आपको मंदिरों में विजयनगर अंपायर के टाइम पीरियड में देखने के लिए मिलने लगे। साथ ही साथ राजा का मंदिर जाना एक इंपॉर्टेंट ओकेशन बन गया। अभी तक तो यह था कि आपकी अपनी श्रद्धा है, पूजा अर्चना के लिए आप चले गए, मगर आप ऐसे पर्टिकुलर मंदिर जहां पर आपकी प्रजा भी जाती है, जहां पे आम लोग भी जाते हैं, वहां पर टाइम टाइम पर ओकेशनली जो है राजा आपका दर्शन के लिए या पूजा अर्चना के लिए जाने लगे। अब जो अपने ये जो पर्टिकुलर इंपॉर्टेंट मंदिर या इंपॉर्टेंट श्राइन्स हैं, जैसे लॉर्ड विरूपाक्ष का मंदिर हो गया, भगवान विरूपाक्ष के मंदिर में चलेगा, या पंपा देवी का मंदिर हो गया, यहाँ पे छोटे आदमी से लेकर राजा तक सब लोग जा रहे हैं। अब राजा का आना जो है एक इंपॉर्टेंट ओकेशन हो गया। अब ये यहाँ पर आ, अकेले नहीं आते थे, अपने नायिकाज वगैरह के साथ में आया करते थे। इस इंपॉर्टेंट ओकेशन पर वो दो बातें कर रहे हैं, वो फिर से प्रोजेक्ट कर रहे हैं इस बात को कि मैं ईश्वर ईश्वर का दास हूं और ईश्वर के नाम पर रूल कर रहा हूं, प्लस वो अपनी जनता के बीच में एक अपील डाल रहे हैं कि आपका राजा जो है वो देखिए कितना धार्मिक है, अपने जो इष्ट देवता है उनके प्रति कितना समर्पित है। इससे फायदा यह होगा कि फिर आप जनता को जो है सपोर्ट आपको मिलेगा और अपना रूल जो है आप अच्छे से कंसोलिडेट कर पाओगे। रॉयल पोर्ट्रेट्स वगैरह कुछ इस तरीके से हुआ करते थे इन लोगों के। ये कृष्णदेव राय का एक रॉयल पोर्ट्रेट है, ये एक और है। इस तरीके के जो रॉयल पोर्ट्रेट्स वगैरह हैं, पीछे आपको मंदिर का कुछ थोड़ा बहुत हिस्सा देखने के लिए या मंदिर के किसी एक पर्टिकुलर हिस्से का कुछ हिस्सा देखने के लिए मिल रहा है। इस तरीके के रॉयल पोर्ट्रेट वगैरह जो है मंदिरों में लगाए जाने लगे। इससे राजा अपनी अथॉरिटी वगैरह जो है एस्टैब्लिश करने की कोशिश करता था कि भाई मैं तो ईश्वर के नाम पर रूल कर रहा हूं, असली रूलर तो अपने राजा हैं, तो रेबेलियन वगैरह मत करना, क्योंकि फिर वो रेबेलियन मेरे अगेंस्ट में नहीं होगी, वो आप अपने भगवान के खिलाफ रेबेलियन कर रहे हो। इस तरीके से संदेश देने के लिए भी रॉयल पोर्ट्रेट्स को लगाया जाता था। बाकी जो मंदिर इन्होंने बनाए वो अपने सामने है। लॉर्ड विरूपाक्ष का जो मंदिर है वो हालांकि पहले से एग्जिस्ट करता था, मगर इसमें और भी चीजें जुड़वाई गई और भी इसको एलाबोरेट किया गया, और होते होते जो आज की शेप में आपको भग, भगवान विरूपाक्ष का मंदिर देखने के लिए मिल रहा है, ये आपके विजयनगर अंपायर के टाइम पीरियड में करवाए गए कामों में से एक बहुत स्पेक्टेकुलर या स्प्लेंडेड काम है। देखिए ऐसे।
ये पूरा का पूरा जो है लॉर्ड विरूपाक्ष मंदिर है या भगवान विरूपाक्ष का टेम्पल है। और देखते हैं, ये इसकी रात के वक्त की तस्वीरें हैं। तो इस तरीके से जो है खूबसूरत खूबसूरत बड़े बड़े मंदिरों का कंस्ट्रक्शन करवाया गया। पहले से जो एग्जिस्टिंग मंदिर थे उनको एलाबोरेट किया गया, बड़े बड़े इसमें गोपुरम वगैरह जोड़े गए जिसके बारे में अब हम लोग बातचीत करेंगे, और इनको इंपॉर्टेंट सेंटर्स के तौर पर जो है डेवलप किया गया और आज तक जो है इंडिया की धरोहर का पार्ट ये। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक आता है उसका नाम है gopurams and mandapas. Important topic है, यहाँ से एमसीक्यू जरूर जरूर आएगा, तो इस पर जरा अपन लोग अच्छे से फोकस करेंगे। जो इसमें पहली चीज हमको पढ़नी है उसका नाम गोपुरम है और उसके बाद जो सेकंड चीज हमको पढ़नी है उसका नाम मंडपास या फिर मंडप है। तो हम लोगों ने देखा था कि आर्किटेक्चर की अगर बात की जाए तो विजयनगर अंपायर ने जिस इलाके पर रूल किया है उस इलाके को उसके पहले जिन डायनेस्टीज ने रूल किया था वहां पर उन्होंने काफी आर्किटेक्चर करवाया था, बहुत बड़े बड़े मंदिर बनवाए थे और उन मंदिरों को बनाने के लिए पैसा और पैट्रोनेज दिया था। विजयनगर अंपायर ने भी इस ट्रेडिशन को लागू किया, उन्होंने भी इसको अपनाया और उन्होंने भी जो ये रॉयल पैट्रोनेज था आर्किटेक्चर को, टेम्पल कंस्ट्रक्शन और टेम्पल बिल्डिंग को ये दिया और काफी बड़े बड़े और मैजेस्टिक मंदिर वगैरह बनवाना शुरू किया। मगर विजयनगर अंपायर के टाइम पीरियड तक आते आते आर्किटेक्चर में हमको कुछ बदलाव देखने को मिलता है। इस टाइम पीरियड में, इस फेज में जब विजयनगर अंपायर या विजयनगर अंपायर के किंग्स रॉयल पैट्रोनेज में मंदिर बनवा रहे थे तो इनके पहले के बने हुए मंदिरों में और इनके बाद के जो मंदिर बने हैं उनसे अगर आप इस टाइम पीरियड के मंदिरों को कंपेयर करते हैं तो उसमें आपको एक फर्क देखने को मिलता है। इसमें आपको कुछ चेंजेस वगैरह समझ में आते हैं। उन्हीं चेंजेस चेंजेस का नतीजा जो है वो गोपुरम और मंडप मंड, मंडपाज है, तो इनके बारे में अब हम लोग बातचीत करेंगे। ठीक है जी। तो पहली चीज जो आपको देखने को मिलती है यहां पर, जो एक सबसे बड़ा एक जो चेंज आपको देखने को मिलता है टेम्पल आर्किटेक्चर में विजयनगर अंपायर के वक्त में, वो ये है कि नए फीचर्स वगैरह आपको एविडेंस में देखने को मिलते हैं जिनके नाम गोपुरम और मंडपाज हैं। इसके अलावा एक चीज और देखने को मिलती है वो ये है कि जो कंस्ट्रक्शन होता है वो बड़े लेवल पर होता है, बड़े बड़े जो है इमेंस स्केल पर आप कंस्ट्रक्शन वगैरह कराते हो। जो मंदिर बनते हैं आप छोटे मोटे नहीं बनते, वो बहुत बड़े लेवल पर जो है मंदिरों का कंस्ट्रक्शन होता है। उनका जो साइज होता है वो बड़ा हो जाता है, उनका जो स्केल होता है वो बड़ा हो जाता है। या फिर जो ऑलरेडी पहले से एग्जिस्टिंग मंदिर है उनमें फिर आप एडिशनल कंस्ट्रक्शन वगैरह इस तरीके से कराते हो कि वो एडिशनल जो कंस्ट्रक्शन हो रहा है वो आपके पहले के एग्जिस्टिंग मंदिर को जो है ओवरशैडो कर जाता है, उसका साइज इतना बड़ा हो जाता है। तो इस तरीके से जो बड़े बड़े आपके मैसिव इमेंस स्केल के स्ट्रक्चर्स वगैरह बनाए गए थे, ये जो है आपका विजयनगर अंपायर के टाइम पीरियड की एक खास बात है, उनका एक सिग्नेचर या फिर वाटरमार्क है और ये एक इंडिकेशन है इंपीरियल अथॉरिटी का, रॉयल अथॉरिटी का, जिनके देख रेख में ये सारा काम वगैरह हो रहा है। तो ये जो नए फीचर्स वगैरह आपको एविडेंस में देखने के लिए मिलने लगते हैं और ये जो बड़े बड़े इमेंस स्केल के ऊपर जो आपकी चीजें या फिर कंस्ट्रक्शन वगैरह होती हैं, इसका सबसे बढ़िया एग्जांपल है राया गोपुरम्स या फिर रॉयल गेटवेज। राया गोपुरम का मतलब क्या है? वो गोपुरम जिसको राजा ने बनवाया है। इंग्लिश में इसको हम लोग क्या बोल रहे हैं? इसको हम लोग बोल रहे हैं रॉयल गेटवे। गोपुरम बेसिकली क्या होता है, पहले तो ये सवाल पूछना पड़ेगा। गोपुरम का मतलब होता है जब आप मंदिर में अंदर एंटर करते हैं तो मंदिर में एंटर करने पर जो शुरुआत में आपका गेट बना होता है, जहां से हम लोग मानते हैं कि यहां से मंदिर की सीमा शुरू होती है, इसके बाहर आपका सेक्युलर स्पेस है, और जैसे ही आपने उस गेट के अंदर एंटर किया तो अब आप मंदिर की प्रेमाइसेस के अंदर आ गए। तो वो पर्टिकुलर एंट्रेंस या फिर वो पर्टिकुलर एंट्रेंस गेट जहां से आप एंटर करते हो और मंदिर की, की सीमा या फिर पेरीफेरी जो है स्टार्ट होती है, उस पर्टिकुलर एंट्रेंस गेट को बोला जाता है गोपुरम। तो अभी तक जो गोपुरम वगैरह होते थे वो इतने ज्यादा बड़े लेवल पर नहीं बनवाए जाते थे। अभी तक जो भी आपके जो मेन इंफेसिस हुआ करता था वो आपके जो मेन आपका टेम्पल वगैरह कंस्ट्रक्ट करवाना है उसके ऊपर हुआ करता था। मगर विजयनगर अंपायर के राजाओं ने आने के बाद में खास तौर पे जो एक बदलाव टेम्पल आर्किटेक्चर में करवाया वो यही था कि इन्होंने गोपुरम जो है यानी कि जो आपके एंट्रेंस गेट है इनको बहुत बड़े बड़े लेवल पर बनवाना शुरू कर दिया, बहुत बड़े बड़े आपके जो है एंट्रेंस गेट बनवाना शुरू कर दिए। और इनको क्या बोला गया? इनको बोला गया राया गोपुरम। गोपुरम शब्द पहले से एग्जिस्टेंस में था कि मंदिर के अंदर जाने का जो गेट है उसको आप गोपुरम बोलोगे, मगर जिस लेवल पर राजा ने बनवाना शुरू किया तब से नाम यह पड़ गया राया गोपुरम। राया क्यों? क्योंकि राजाओं को विजयनगर अंपायर में राया बोला जाता था, राय, और राय को हम लोग इंग्लिश में राया बोल देते हैं। तो राय गोपुरम, और गोपुरम क्या है? गोपुरम वो शब्द है आपके मेन एंट्रेंस गेट के लिए। तो राया गोपुरम का मतलब हो गया या राय गोपुरम का मतलब हो गया राजा के द्वारा बनवाया गया गोपुरम, और अंग्रेजी में क्या बनेगा? रॉयल गेट गेटवे। ये कई बार इतने ज्यादा बड़े बनवाए जाते थे, इतने मैग्निफिसेंट बनवाए जाते थे कि आपका जो मेन मंदिर हुआ करता था या जो मेन आपका प्रेमाइसेस या टॉवर वगैरह हुआ करता था वो छोटे पड़ जाते थे इनकी कंपैरिजन वगैरह में। एक तो ये चीज, प्लस इनका जो इतना बड़ा साइज और शेप है इसके कारण ये दूर दूर से दिखते थे, तो इससे एक इंडिकेशन मिल जाता था कि इतने डिस्टेंस पर ये जो आपको गोपुरम दिख रहा है यहां पे एक मंदिर है। तो एक मंदिर के इंडिकेशन वगैरह के लिए भी जो है इनका इस्तेमाल किया जाता था। टेम्पल यहां पर प्रेजेंस है, एक अच्छे खासे डिस्टेंस से आपको देखकर समझ में आ जाता था। तो कोई राह, तो कोई राहगीर हो, कोई तीर्थयात्री हो, कोई पिलग्रिमेज के लिए आया हो, तो उनको एक अंदाजा मिल जाता था कि शहर कितना दूर है या फिर मंदिर कितना दूर है। साथ ही साथ इतने बड़े लेवल पर अगर आप इस तरीके के कंस्ट्रक्शंस वगैरह करा रहे हो तो ये सारी बातें तो ठीक है, मगर इसका एक पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस भी बनता था। ये लोगों को एक रिमाइंडर था, चाहे आपके खुद के राज्य के लोग हों चाहे बाहर से आने वाले लोग हों, उनके लिए एक रिमाइंड, रिमाइंडर था कि वो राजा जो इतने बड़े बड़े मैग्निफिसेंट कंस्ट्रक्शन करवा रहा है, उसके जिसके जिसने इस सारे कंस्ट्रक्शन के लिए रिसोर्स, टेक्निक, स्किल्स और पैसा लगाया है, उसकी एक्चुअल में भाई पावर कितनी है। ये जो है एक इंडिकेशन था कि राजा आपका कितना पावरफुल है, इसलिए आपको राजा का सपोर्ट करना चाहिए और इसके विरोध में जाने के सपने भी नहीं देखने चाहिए। जब सामने वाले के पास इतना पैसा है, इतना धन है, इतनी प्रेस्टीज है, इतनी अथॉरिटी है, इतनी टेक्निक्स है कि वैसे बड़े बड़े मंदिर बनवा रहा है, ऐसी सारी चीजें कर रहा है, तो वो छोटा मोटा आदमी नहीं। अगर आप उसके खिलाफ खड़े होते हैं तो फिर आपको उसकी कीमत चुकाना पड़ेगी, आपको उसका नुकसान होगा। ये एक इंडिकेशन जो है आपको यहां से देखने के लिए मिलता है। तो ये सारी चीजें जो है गोपुरम के बारे में है। अब हम लोग कुछ फोटोग्राफ्स देख लेते हैं गोपुरम के।
ये देखिए, ये अब अंदर एंटर करने का जो मेन गेट है, ये यहाँ जो आपको ये मेन गेट दिख रहा है, इससे आप देखोगे तो अंदर की तरफ में आपका मेन मंदिर है। मगर ये जो मैजेस्टिक गेट आपने बनवाया है, जो इतना टूटने के बाद भी इतनी बढ़िया स्थिति में आपको देखने को मिल रहा है, ये आपका राया गोपुरम कहलाता था। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, गोपुरम शब्द इसके पहले भी अस्तित्व में था, मगर विजयनगर अंपायर के टाइम पीरियड में इस तरीके के मैजेस्टिक गेट्स वगैरह जो एंट्रेंस पे आपको देखने को मिलते थे, इनके लिए राया गोपुरम शब्द का इस्तेमाल किया गया है। वजह यह है कि ये एक सिग्निफिकेंट फीचर है विजयनगर अंपायर के बिल्डिंग कंस्ट्रक्शंस में। जनरली आपका होता यह है कि मेन मंदिर बड़ा होता था, इन भाई लोगों ने यह किया है, ऐसे बड़े बड़े आपके शानदार गोपुरम बनवाए कि मंदिर छोटा पड़ गया मगर गोपुरम शानदार और बड़ा दिखने लगा। तो ये इस तरीके की कहानी हो गई है राया गोपुरम। चलें जी, ये एक आपका हो गया, और फोटोग्राफ्स देख लेते हैं। ये एक और है। अब ये तो फिर भी काफी अच्छी स्थिति में है, इसके ऊपर वाला यहाँ पे थोड़ा बहुत टूट भी गया है, मगर ये वाला जो है ज्यादा अच्छी स्थिति में आपको देखने के लिए मिल रहा है। देखिए इसके, ये तो फिर अब गोपुरम की बात हो गई। अब हम लोग बातचीत करेंगे मंडपास के बारे में। मंडपास जो थे, जिनको हम लोग हिंदी में अगर बोलेंगे तो मंडप बोल सकते हैं, मंडप या मंडपास एक दूसरा जो है गोपुरम के बाद में डिस्टिंग्विशिंग फीचर है। इसका मतलब ये होता है कि अगर आपके पास में एक लंबा चौड़ा कॉरिडोर है, एक लंबा सा कॉरिडोर है जिसमें पिलर्स वगैरह बनी हुई हैं, या फिर इसको पवेलियन बोल लीजिए, और ये आपका जो मंदिर है, आपका जो सेंट्रल श्राइन है, उसके चारों तरफ ये बनाया गया है, तो उसको हम लोग मंडप या मंडपास बोलते हैं। देखिए ये आपका मेन मंदिर हो गया। लेट से यहाँ पे आपके ये इसका हम लोग अगर ऊपर से टॉप व्यू देख रहे हैं तो मैं उसकी बात कर रहा हूं। ये आपका मेन मंदिर हो गया, इसमें यहाँ पर आपके देवता जो हैं बैठे हुए हैं। अब इसके चारों तरफ आपने इस तरीके से कॉरिडोर बना दिया और ये सारा का सारा जो कॉरिडोर है वो पिलर्स के ऊपर है। लेट से यहां पर दो पिलर लगा दिए, यहां पर दो पिलर लगा दिए, यहां दो पिलर लगा दिए, यहां दो पिलर लगा दिए, यहां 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 यहां, इस तरीके से मैंने बहुत सारे पिलर्स वगैरह लगाकर इसको खड़ा किया है। और ये सारा का सारा जो है लंबा चौड़ा कॉरिडोर है, इसमें आप इधर से उधर दौड़ सकते हो, सारी चीजें हैं। तो इसको जो है आप मंडप या बोलते थे और अंग्रेजी में इसको इन लोगों ने मंडपास बोल दिया। तो आपका जो मेन आपका टेंपल है या जो सेंट्रल श्राइन है, उसके चारों तरफ अगर आपने एक कॉरिडोर बनाया है, गलियारा बनाया है, और उस गलियारे को अगर आपने पिलर्स वगैरह की मदद से सपोर्ट किया है तो वो चीज कहलाती है मंडप। और ये थोड़ा हाइट पर देखने को मिलता है, ग्राउंड लेवल से अगर थोड़ी सी हाइट के ऊपर है, लेट से ये आपका ग्राउंड लेवल है, ग्राउंड लेवल से ऊपर की तरफ में आपने ये मंदिर बना दिया। अब मंदिर की जो हाइट है इसी पे आपने अगर कॉरिडोर वगैरह बनाया है तो उसको आप मंडप बोलोगे। इसकी कुछ फोटोग्राफ्स देख लेते हैं। ये देखिए, अब ये जो सर्टेन हाइट पर ये अब आपको पिलर्स की मदद से ये पूरा का पूरा जो है कोर्टयार्ड बना हुआ दिख रहा है, ये पूरा का पूरा जो आपको गलियारा देखने को मिल रहा है, इसको हम लोग मंडप बोलते हैं। अब जो सेंट्रल डाइटी है वो इसके और अंदर की तरफ में आपको देखने के, के लिए मिलेगा, मगर उसके पहले जो ये पूरा पिलर के ऊपर बना हुआ आपका ये कंस्ट्रक्शन है, इसको मंडप कहा जाता है। और देखते हैं, ये आपके दो पिलर्स हो गए, ये आपके दो पिलर्स हो गए, और आगे पीछे आगे की तरफ तो खैर आपका मेन जो मंदिर है वो शुरू हो जाता है, अंदर गर्भगृह आ जाता है, और पीछे की तरफ में और आपके पिलर्स वगैरह हैं, इसको ये हजार राम टेम्पल की जो है तस्वीर है। तो ये अब ये पूरा का पूरा जो ये इलाका है जिसमें आप ये पिलर्स वगैरह की मदद से एक गलियारा बनाया गया है, इसको या फिर इसके इधर उधर अगर आप देखोगे तो इसको आप मंडप बोल सकते हैं। और देखते हैं, ये देखिए कि पूरा का पूरा गलियारा है अंदर की तरफ जाने के लिए, और ये पिलर्स वगैरह के ऊपर जो है आपका बसा हुआ है, या पिलर वगैरह जो है यहाँ पे आपको काफी सारे देखने के लिए मिल रहे हैं, और उनकी सपोर्ट वगैरह के बीच में इस तरीके से लंबे लंबे कॉरिडोर बनाए गए हैं। तो ये जो है इसको मंडप बोला जाता था। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। गोपुरम यानी कि क्या, एंट्रेंस का गेट जहां से आप अंदर एंटर कर रहे हैं। विजयनगर अंपायर के टाइम पर इन पे काफी काम किया गया और ये काफी बड़े बड़े और मैजेस्टिक साइज के बनाए गए। इनका नाम क्या पड़ गया, राया गोपुरम। और दूसरा आपका मंडप जुड़ गया है इनमें। मंडप क्या है, एक कॉरिडोर है जिसमें पिलर्स वगैरह की मदद से जो है आप गलियारा बनाते हो सेंट्रल श्राइन श्राइन के आसपास, और इसमें फिर दूसरी तरीके की एक्टिविटीज वगैरह हो सकती हैं, या फिर आपके जो श्रद्धालु वगैरह हैं वो बैठ सकते हैं, इंतजार कर सकते हैं, भजन वगैरह करवाया जा सकता है। ये आपके गोपुरम एंड मंडपास हो गए। अब हम लोग कुछ टेम्पल्स वगैरह की बात करेंगे। ये आपको हम्पी में या फिर विजयनगर की सिटी में दो इंपॉर्टेंट टेम्पल्स देखने के लिए मिलते हैं, इनके बारे में डिस्कस करना जरूरी हो जाता है। एक का जिक्र तो, या फिर एक में जो आपको कुछ मॉन्यूमेंट्स मिलते हैं वो हमारे नोटों पर भी बने हुए हैं, तो उन पर भी बातचीत करेंगे, मगर ये दोनों टेम्पल्स इंपॉर्टेंट हैं, इसमें से सवाल वगैरह भी बनते हैं। पहले का नाम है विरूपाक्ष टेम्पल और दूसरे का नाम है विट्ठला टेम्पल। तो पहले हम लोग विरूपाक्ष टेम्पल देखेंगे और उसके बाद में विट्ठल टेम्पल को देखेंगे, समझेंगे कि ये क्यों इंपॉर्टेंट है, क्या इनकी खासियत है और किस तरीके के सवाल इनसे बन सकते हैं। तो जो पहला टेम्पल हम लोगों को अब देखना है विरूपाक्ष टेम्पल। पहले इसकी फोटोग्राफ देख लेते हैं, फिर आगे बात करते हैं। यह है विरूपाक्ष टेम्पल की फोटोग्राफ। ये आपका मेन गोपुरम है और अंदर की तरफ में आपको सेंट्रल श्राइन वगैरह दिख रही है। ये पूरा जो है बड़ा सा आपका कॉम्प्लेक्स वगैरह बना हुआ है, इसको विरूपाक्ष टेम्पल या लॉर्ड विरूपाक्ष टेम्पल कहा जाता है। चलें अब इस पर बात करते हैं। तो विरूपाक्ष टेम्पल जो है इसको कई सदियों तक बनाया गया है। ऐसा नहीं हुआ था कि एक राजा आया और उसने इस मंदिर को बना दिया और उसके बाद से फिर ये मंदिर तब से एग्जिस्ट कर रहा है, ऐसा नहीं हुआ था। ये मंदिर कई सदियों तक बना है और इसको थोड़ा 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 करके कई सारे राजाओं ने बनाया है। सबसे पुराना जो यहां पर इस पर्टिकुलर इलाके में जो मंदिर होने का हमें प्रमाण मिलता है वो है नाइन्थ से टेंथ सेंचुरी के बीच में, यानी कि आठ सन आठ सौ से सन नौ सौ के बीच में यहाँ पर पहला मंदिर जो है उसके होने के प्रमाण मिलते हैं। हो सकता है यहाँ पर इससे पहले भी मंदिर रहा हो, मगर उसके हमारे पास ऐसा कोई प्रमाण नहीं है। जो हमारे पास मतलब लिटरल एविडेंस की बात कर लें या फिर बाकी तरीके के एविडेंसेस की बात कर लें, उससे हमें यह पता चलता है कि यहाँ पर जो पहला मंदिर या पहला जो श्राइन बना था, जब भी बना हो, वो नाइन्थ एंड टेंथ सेंचुरी के बीच में था। वक्त के साथ में धीरे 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 जो दूसरे राजा यहाँ पर आते गए, जैसे जैसे इस पर्टिकुलर मंदिर की श्रद्धा या फिर इसकी कीर्ति बड़ी होगी तो लोग यहाँ पे आना शुरू हुए होंगे। तो धीरे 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 राजाओं ने फिर इस मंदिर को सब्सटेंशियली बड़ा करवाते चले गए, करवाते चले गए। अल्टीमेटली जब विजयनगर अंपायर आता है, जब विजयनगर अंपायर आया तो विजयनगर अंपायर में विजयनगर एम्पायर आने के बाद में इसका एस्टैब्लिशमेंट जब होता है, तब राजा कृष्णदेव राय जो थे उन्होंने इसका इसको बहुत बड़े लेवल पर एनलार्ज करवाया, बहुत बड़े लेवल पर जो है इसमें कंस्ट्रक्शन वगैरह करवाए गए। और आज जो ये जिस पर्टिकुलर शेप में आपको देखने को मिलता है वो विजयनगर एम्पायर के एस्टेब्लिशमेंट के बाद में देखने को मिलता है। ये देखिए, ये पूरा का पूरा जो आपका कॉम्प्लेक्स वगैरह आपको देखने को मिल रहा है, ये विजयनगर एम्पायर के एस्टेब्लिशमेंट के बाद इतने अपने प्रेजेंट फॉर्म में आया है। अब ये जो पूरा का पूरा हॉल है, जो मेन डीटी है इनके सामने जो आपका मेन मंदिर है उसके सामने का पूरा का पूरा हॉल आप देख लीजिए, वो हो गया। ये सारा का सारा राजा कृष्णदेव राय ने बनवाया था। कृष्णदेव राय ने जब अपना फाइनली सिंहासन पर आके बैठे तो उन्होंने जो आपका मेन मंदिर है, फिर से देख लेते हैं एक बार, ये जो मेन मंदिर है इसके सामने का जो ये हॉल वगैरह है और ये सारा जो इतना बड़ा प्रेमाइसेस वगैरह है, ये सारा कंस्ट्रक्शन हो गया। और जो गोपुरम वगैरह हो गया, ये राजा कृष्णदेव राय ने बनवाया था जब इनको एक्सेशन मिला था, जब ये राज सिंहासन पर बैठे थे। इसको डेकोरेट भी बहुत अच्छे से किया गया है, इसके पिलर्स वगैरह को भी बहुत बढ़िया तरीके से जो है कार्व किया गया है और साथ ही साथ ये जो बड़ा सा गोपुरम वगैरह है इसको भी बनवाया गया है। देख लेते हैं इसे, देखिए ये इसके जो पिलर्स वगैरह हैं ये इनको डेलिकेटिवली जो एकदम बढ़िया तरीके से कार्व किया गया है। ये सारा का सारा जो काम है ये गोपुरम वगैरह के ऊपर, ये राजा ये, ये जो आपका डेलिकेटिवली इसको पूरा का पूरा आपके पिलर्स वगैरह को बनवाया गया है। ये देखिए, ये हो गया पिलर्स वगैरह का बढ़िया डेकोरेशन, और ये जो गोपुरम वगैरह का पूरा का पूरा कंस्ट्रक्शन है ये राजा कृष्णदेव राय के द्वारा करवाया गया था। तो ये अपने को याद रखना है। इसके सारे कंस्ट्रक्शन वगैरह से, इसके सारे निर्माण से हुआ ये कि जो आपकी सेंट्रल श्राइन है वो स्मॉल हो गई और जो आपका कॉम्प्लेक्स वगैरह है वो काफी ज्यादा बड़ा होता चला गया। तो ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग फीचर है कि आपका मंदिर जो है वो छोटा पड़ गया, मगर आप ये जो आपकी सेंट्रल श्राइन है या फिर ये जो मंदिर वगैरह है वो एज सच आपका छोटा हो गया, मगर आपका ये पूरा का पूरा जो कॉम्प्लेक्स है वो काफी ज्यादा बड़े लेवल पर निकल कर आया। तो ये जो है आपका विरूपाक्ष टेम्पल है। नेक्स्ट जो टेम्पल हम लोग बात करेंगे वो रहेगा विट्ठल टेम्पल। एक बार फिर से देख लेते हैं मगर विरूपाक्ष टेम्पल की जो तस्वीरें हैं उनको, और उसके बाद में फिर हम लोग आगे बात करते हैं। ये आपका विरूपाक्ष टेम्पल है, ये आपका जो सेंट्रल श्राइन है वो हो गया, ये उस तक आने के दो तीन रास्ते हैं। ये आपका जो ईस्टर्न गोपुरम है ये राजा कृष्णदेव राय ने बनवाया था, प्लस इसके आगे का जो हॉल वगैरह है वो सारा भी उन्होंने बनवाया था जब इनको राज सिंहासन मिल गया। और बाकी जितने आपके पिलर्स वगैरह हैं सबके ऊपर जितना भी कंस्ट्रक्शन करवाया, जितना भी इसको सजाया धजाया, वो सारा काम भी जो है इन्होंने किया था। ये पिलर्स वगैरह हो गए, इनको सजाने का काम भी जो है राजा कृष्णदेव राय के टाइम पीरियड में हुआ था। देख लीजिए कितना डेलिकेटिवली जो है इन पिलर्स वगैरह को सजाया गया।
चले नेक्स्ट जो रहने वाला है वो रहने वाला है विट्ठल टेम्पल। अब उसके बारे में हम लोग बातचीत करेंगे। नेक्स्ट आता है विट्ठल टेम्पल। विट्ठल टेम्पल में जो आपकी प्रिंसिपल डाइटी थे या जो आपके प्रमुख भगवान थे उनका नाम था भगवान विट्ठल। अब भगवान विट्ठल जो है भगवान विष्णु का एक फॉर्म है, या फिर भगवान विष्णु को विट्ठल बोल के महाराष्ट्र में पूजा जाता है। अब बड़ी इंटरेस्टिंग चीज हो रही है, विट्ठल के फॉर्म में भगवान विष्णु की पूजा महाराष्ट्र में होती है, मगर आपको देखने को मिलता है कि विजयनगर में जो बेसिकली आज का जो कर्नाटक का हिस्सा है वहां पर एक मंदिर बनाया जाता है जो लॉर्ड विट्ठल के प्रति डेडिकेटेड है। तो ये जो इंट्रोडक्शन है भगवान विष्णु की विट्ठल के रूप में पूजा करने का जो इंट्रोडक्शन कर्नाटक में किया गया है, ये एक इंडिकेशन है इस बात को लेके कि विजयनगर अंपायर जो है वो अपने बॉर्डर्स के अंदर आने वाले जितने भी अलग अलग कस्टम्स और कल्चर्स था उन सबकी रिस्पेक्ट करता था और उनको अपने में इंटीग्रेट करने की कोशिश करता था। ये विजयनगर अंपायर के इंपीरियल कल्चर का जो बहुत ज्यादा अकोमोडेटिव था, जो सब लोगों को अपने में सम्मिलित कर लेना चाहता था, उसका एक इंडिकेशन है। ये एक बहुत इंटरेस्टिंग फीचर है जो निकल कर आता है। अब ये जो विट्ठल टेम्पल है इसकी जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर है वो ये है कि जहां पे आपका गोपुरम है, गोपुरम से जैसे ही आप अंदर एंटर करते हो तो वहां पे चैरियट्स बने हुए हैं, वहां पे अच्छे अच्छे खूबसूरत से खूबसूरत से आपके पत्थरों के रथ वगैरह बने हुए हैं और उनके सामने की तरफ में फिर आपको सड़कें जाती हुई दिखाई गई हैं और उन सड़कों को फिर दोनों तरफ जो है बाजार वगैरह लगाने के लिए, दुकानें लगाने के लिए स्पेस था। बहुत खूबसूरत मंदिर है इस। और ये जो चैरियट की बात की जा रही है, characteristic feature of this temple is the chariot streets that extend from temple gopuram in straight line. इसमें जो चैरियट्स वगैरह आपको देखने को मिलते हैं, जो रथ वगैरह पत्थर के बने हुए देखने को मिलते हैं, वो आपके नोट वगैरह जो है आज की तारीख में जो आपकी करेंसी चल रही है उन करेंसीज पर भी आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। तो ये एक बड़ा आइकॉनिक साइन है विजय, ना सिर्फ विजयनगर अंपायर का बगैर इंडियन कंस्ट्रक्शन का, कि हम लोग पत्थरों को काट काट कर क्या काम कर देते हैं या फिर हम लोगों ने किस तरीके के जो है चमत्कार अपने छैनी हथौड़ों के साथ में कर रखे हैं पास्ट पीरियड में। चलें इसके पहले फोटोग्राफ्स देख लेते हैं, फिर आगे बात करते हैं। ये जो है आपका विट्ठल टेम्पल है, ये आपका मेन गोपुरम है। यहां से आप अंदर एंटर करोगे, ये मेन गोपुरम की फोटोग्राफ मैंने आपको दिखाई थी। यहां से आप एंटर करके अंदर की तरफ आए, अब जैसे जैसे आप आगे की तरफ बढ़ोगे तो फिर सामने की तरफ में आपका मंदिर पड़ेगा। बीच में मगर आपको इस तरीके के रथ या फिर इस तरीके के पत्थर के बने हुए चैरियट्स देखेंगे, और ये एक नहीं है, ऐसे कई सारे जो है चैरियट्स बने हुए थे। अब इनके एक इंप्रेशन देने के लिए कि ये चैरियट चलता भी है, इनके सामने से आपने आ, पूरी की पूरी रोड्स बना दी हैं। अब ये जो रोड्स हैं इनके दोनों तरफ फिर आपका आ, दुकानें वगैरह लगाने के लिए स्पेस था और इस तरीके से इसके अंदर भी जो है बाजार वगैरह की व्यवस्था की गई थी। अब यहां से जब आप सामने की तरफ में बढ़ते हैं तो जो मेन मंदिर आता है वो पड़ता है, उसकी फोटोग्राफ देख लेते हैं। ये आपका मेन मंदिर है, मतलब ये कि आप सामने से चलते हुए आए तो गोपुरम से अंदर एंटर करोगे। अगर हम लोग आपकी तरफ से पर्सपेक्टिव से देखें कि आप अंदर से एंटर करोगे, यहां पर फिर आपके वो अलग अलग रथ वगैरह बने हुए हैं और उसके बाद आप सामने की तरफ आओगे तो फिर आपको ये मंदिर देखने के लिए मिलता है। पूरा का पूरा मंदिर फिर वही है, पत्थर से बनाया गया है, गारे का इस्तेमाल नहीं है किसी भी तरीके का, मोर्टार वगैरह यहां पर नहीं लगाया गया, इंटरलॉकिंग वगैरह कर करा के सारा मंदिर बना के तैयार किया गया। एंड टोटल कंस्ट्रक्शन जो है पत्थर के ऊपर है और इतनी सदियां बीतने के बाद, इतने सैकिंग होने के बाद, इतने हमले और इन्वेजन के बाद में भी आज भी है।
इस स्थिति में आपको देखने के लिए मिलता है। इतना खूबसूरत मंदिर है और और इंस्पायरिंग है अपने आप में। मगर जो आइकॉनिक चीज है यहां पर विट्ठल मंदिर में वो है आपका चैरियट। ये चैरियट देखिए, इसको पूरा पत्थर काट के आपने एक रथ बना दिया। अब ये इतना अनइमेजिनेबल काम है, आज भी शायद कोई अगर अपनी सारी मॉडर्न टेक्नोलॉजी लगा के करना चाहे तो इस तरीके के रथ बनाना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, एक पत्थर की एक शिला को काटकर। मगर देखिए इन लोगों ने पूरे के पूरे पत्थर को काटकर ऐसा एक रथ बना दिया जो एक इंप्रेशन दे रहा है कि वो चल सकता है। इसमें आगे की तरफ में हाथी वगैरह जो हैं जोते गए हैं, ये इसके व्हील्स वगैरह बनाए गए हैं और ये पूरा का पूरा जो है, ये तस्वीर आपको हिंदुस्तान के जो पांच पांच सौ के नोट चलते हैं करेंसी के, उनके ऊपर भी देखने के लिए मिलती है। बहुत खूबसूरत तस्वीर है, बहुत आइकॉनिक है। तो याद रखिएगा ये कहाँ की है, आपका विजयनगर अंपायर का जो कैपिटल था, जिसको जिसका नाम भी विजयनगर था, जिसको आज हम्पी के नाम से जाना जाता है, ये हम्पी का चैरियट है। एंड ये कौन से मंदिर से लिया गया है? विट्ठल मंदिर से लिया गया है। विट्ठल से नाम अपने दिमाग में आएगा ये महाराष्ट्र में होना चाहिए, नहीं, ये कहां पर है? कर्नाटक में है आज की तारीख में। तुंगभद्रा के किनारे जो आपकी हम्पी की पूरी बसी हुई है वहां पर ये आपको देखने को मिलता है। और इस तरीके के कई चैरियट्स हुआ करते थे, मगर जब वो सिटी को सैक किया था उन्होंने 1565 में वो सब कचरा करके रख दिया। ये देखिए इसकी एक और दूसरे एंगल से फोटोग्राफ ली गई है, कितना मैजेस्टिक है ये, कितना खूबसूरत है। भगवान कृष्ण का और अर्जुन का शायद जो रथ है उससे, वो जो महाभारत में जिसका जिक्र आता है, उससे इंस्पिरेशन लेकर इसको बनाया गया है। ये इस तरीके से जो है आपका पूरा का पूरा कंस्ट्रक्शन वगैरह इसमें देखने के लिए आपको मिलता है। नेक्स्ट जो टॉपिक आता है वो है plotting palaces, temples and bazaars. इस टॉपिक में हम लोग ये देखेंगे कि पूरा का पूरा जो विजयनगर एम्पायर है इसमें कौन सी जगह कहाँ पर थी, कहाँ पे किस तरीके की बिल्डिंग्स हुआ करती थी, इसकी प्लॉटिंग वगैरह हम लोगों ने किस तरह से करी और हमको कैसे अंदाजा लगा कि ये शहर का जो पूरा का पूरा प्लान है वो क्या था, कौन सा जो सेंटर था वो रॉयल सेंटर था, कौन सा आपका अर्बन सेंटर था और कौन सा सेक्रेट सेंटर था। इन सारी चीजों को थोड़ा सा समझने की हम लोग कोशिश करेंगे, क्योंकि हुआ ये था पंद्रह सौ पैंसठ में सिटी को सैक कर दिया, उसके बाद धीरे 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 लोगों ने रहना बंद कर दिया, तो वक्त के साथ में वो खंडर हो गई और बिल्डिंग्स वगैरह जो हैं उनका जो क्योंकि यूज नहीं हुआ तो वो वक्त के साथ में जो है उन्होंने अपना शाइन और आ, और अपना जो शीन होता है वो दोनों खो दिया। इसका नुकसान ये हो गया कि हम लोगों को अब जैसे समझना चाहते हैं 500, 600, 700 साल बाद, तो फिर समझने में दिक्कत आती है कि इनका एक्चुअल में काम क्या था, किस प्रयोजन के लिए कौन सी बिल्डिंग वगैरह का इस्तेमाल होता था, कौन सी चीज कहां पर थी। अब ये सारी चीजें समझना है तो उसके लिए फिर आपको करना ये पड़ेगा, आपको पूरे के पूरे शहर को प्लॉट करना पड़ेगा, पूरे के पूरे शहर के नक्शे बनाना पड़ेंगे और उसके बाद में फिर आप एक प्लान बना के तैयार कर सकते हो, इवॉल्व कर सकते हो, जिससे आपको समझ में आए कि शहर किस तरीके से बसा था, कौन सी चीज किस तरह से थी। उसको समझने के लिए अब किस तरीके से प्लॉटिंग वगैरह की गई है उसको हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा देखेंगे। तो बात यह है कि ट्वेंटियथ सेंचुरी में जो आपका साइट है पूरा का पूरा, ये विजयनगर अंपायर का जो कैपिटल है जिसको हम लोग आज हम्पी के नाम से जानते हैं, हम्पी का जो पूरा का पूरा साइट है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने इसको प्रिजर्व कर लिया। प्रिजर्व कर लिया मतलब यह कि अब आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की जिम्मेदारी पड़ गई कि यहां पर जो भी चीजें हैं उनको संरक्षित कर कर रखा जाए। 1976 में हम्पी को जो है एक साइट के तौर पर रिकॉग्नाइज किया गया जिसका नेशनल इंपॉर्टेंस है, यानी कि ये राष्ट्रीय धरोहर है और इसको इसका संकलन कर कर रखना, इसको प्रिजर्व कर कर रखना देश की जिम्मेदारी है, सेंट्रल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है। तो इस तरीके से इसको नेशनल इंपॉर्टेंस का एक ये मॉन्यूमेंट माना गया, रिकॉग्नाइज किया गया। 1980 में एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया कि विजयनगर में या फिर हम्पी में जितने भी आपके मटेरियल रिमेन्स वगैरह मिले हैं, जितने भी मटेरियल रिमेन्स से मतलब है सामान वगैरह जो भी आपको देखने को मिला है, उन सबका डॉक्यूमेंटेशन किया जाए डिटेल में। जितना भी सामान आपको यहां से मिला है, छोटे से लेके बड़े तक का, सबका जो है डॉक्यूमेंटेशन डिटेल में किया जाए कि कौन सी चीज कहां मिली, किस हालत में मिली, उसकी तस्वीर कैसी है, उसकी क्या परिस्थिति थी, क्या मोस्ट प्रोबेबली इसका इस्तेमाल हुआ आ, रहा होगा, इन सारी चीजों के बारे में। अब साथ ही साथ जो आपका वहां पर जो आपकी बिल्डिंग्स वगैरह बची हैं वो भी इसमें शामिल हैं, जो मॉन्यूमेंट्स वगैरह बचे हैं, हर चीज को जो है आपने बढ़िया तरीके से डॉक्यूमेंटेशन करना है। उसके लिए पूरे के पूरे शहर का बड़े लेवल पर एज अ होल ओवरऑल आपने सर्वे करना है और उसको आप एक्सटेंसिव सर्वे बोलते हो, और दूसरा इंटेंसिव सर्वे करना है। मतलब जो एक एक चीज मिली है हर एक चीज के बारे में इंडिविजुअली अब उसको हर एंगल से देखना है, उसको अच्छे तरीके से एनालिसिस वगैरह करना है। ये चीज कहलाती है इंटेंसिव सर्वे। तो एक्सटेंसिव और इंटेंसिव आप सर्वे वगैरह करिए, जितनी रिकॉर्डिंग टेक्निक्स है सब लगा डालिए, मगर अल्टीमेटली विजयनगर अंपायर के बारे में जितना हो सके उतना ज्यादा डिटेल्ड रिपोर्ट्स या डिटेल्ड इंफॉर्मेशन या डॉक्यूमेंट्स हमारे पास में होने चाहिए। इस ऑब्जेक्टिव के साथ में 1980 में एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया। अब इसी प्रोजेक्ट का एक हिस्सा यह था इस पूरी की पूरी इनॉर्मस एक्सरसाइज में कि आप पूरे के पूरे साइट की मैपिंग करिए, यानी कि पूरी की पूरी साइट के नक्शे बनाइए। और नक्शे का मतलब ये नहीं है कि बस छोड़ आपने कागज पे चार डॉट लगा के छोड़ दिया, आपको डिटेल्ड में जो है इसकी मैपिंग करनी है, एक एक चीज की आ, का जो है आपने रिकॉर्ड वगैरह जो है डिटेल में बनाना है। किस तरीके से अब इसकी मैपिंग की गई थी उसको हम लोग थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। तो पहले मैपिंग में आपने यह किया कि जो पूरा का पूरा शहर था, लेट से आपका ये पूरा का पूरा शहर जो है इस तरीके से एक मैप पर आ गया, स्क्वायर शेप में आ गया। तो पूरे के पूरे मैप के ऊपर आपको इस पूरे के पूरे शहर को 25 स्क्वायर्स में डिवाइड करना है। तो लेट से ये आपका पूरा का पूरा हम्पी है, उसका मैप बना रहे हो आप, तो आपने इस तरीके से कई सारे खांचे वगैरह बना के लगभग 25 स्क्वायर्स में जो है आपने पूरे के पूरे शहर को डिवाइड किया और हर एक स्क्वायर को एक अल्फाबेट से आपने नाम दे दिया कि पहला वाला स्क्वायर इसको आप ए बोलोगे, फिर बी, फिर सी, फिर D, E, F, G, H, I, J, ऐसे कर करके आपने अलग अलग जो है स्क्वायर को अलग अलग अल्फाबेट से नाम दे दिया। अब जो ये पूरा का पूरा आपने ये मैप बनाया था जिसमें आपने ये 25 स्क्वायर बनाए थे, उसमें आप एक एक स्क्वायर को आप पकड़ लो। लेट से ये स्क्वायर नंबर ए है, इसको हम लोगों ने पकड़ लिया। अब आपने ये स्क्वायर नंबर ए का अलग से मैप बनाया है। अब ये जो स्क्वायर नंबर ए है इसको फिर आपने अलग अलग खांचों में डिवाइड किया है इस तरीके से, और इस तरीके से स्क्वायर नंबर ए का अपना अलग से एक सब मैप बनेगा। मतलब ये कि पूरे के पूरे शहर का एक बड़ा मैप बना है जिसमें आपने पूरे शहर को कई सारे खांचों में डिवाइड कर दिया। उस अब हर एक जो आपका स्क्वायर या खांचा बना है इसको आपने एक नाम दे दिया अल्फाबेट से। ये लेट से आपका अल्फाबेट नंबर ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, इस तरीके से। अब जो अल्फाबेट नंबर ए है उसका मैप आपने अलग से बनाया, मतलब यहां पर इस मैप के ऊपर जो ये एक खांचा है इस खांचे का पूरा का पूरा मैप आपने यहां पे अलग से बनाया, और इस स्क्वायर को या फिर इस खांचे को आपने फिर फर्दर जो है और ज्यादा कई सारे छोटे छोटे स्क्वायर्स में और ज्यादा कई सारे खांचों में डिवाइड किया। अब लेट्स से यहां पर ये वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, ये फोर हो गया, इस तरीके से। तो मैप जो है वो स्क्वायर नंबर ए का बना है, मगर स्क्वायर नंबर ए का जो फर्दर सब डिवीजन है वो किया गया। अब जो ये फर्दर सब डिवीजन किया गया है इसमें लेट से ये स्क्वायर नंबर वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, तो ये स्क्वायर नंबर वन या टू या थ्री इनका फिर अलग से और आपने फर्दर क्लासिफिकेशन किया। लेट से अब ये आपने स्क्वायर नंबर वन उठा लिया, अब इसमें और फर्दर आपने डिटेलिंग वगैरह करी है कि इसके अंदर आपको क्या क्या डालना है, इस तरीके से आपने पूरा का पूरा डिटेलिंग वगैरह करी है। तो तीन लेवल पर जो है आपने मैपिंग करी है, इसका अपने को ध्यान रखना है। तीन लेवल पर जो है मैपिंग की गई है, तो हमको ध्यान रखना है मैपिंग में क्या किया गया है। सबसे पहले पूरे के पूरे शहर को आपने एक बड़े से मैप पे बनाया और पूरे के पूरे शहर को आपने कई सारे स्क्वायर्स में डिवाइड कर दिया। कुल मिला के 25 स्क्वायर्स में डिवाइड किया है और हर एक स्क्वायर को एक अल्फाबेट से नाम दे दिया, ए बी सी डी, ऐसे करते करते आपने 25 अल्फाबेट से अलग अलग स्क्वायर्स को नाम दे दिया। अब हर एक जो स्क्वायर है, जैसे कि यहां पे स्क्वायर नंबर ए है, तो उसका फिर अलग से एक मैप बनाया। अब ये स्क्वायर नंबर ए जो है इसका फर्दर सब डिवीजन आपने इस तरीके से कर रखा है, ठीक है। अब ये जो स्क्वायर नंबर ए है इसके जो खांचे वगैरह बने उनके फिर आपने नंबरिंग वगैरह कर दिया, इनका किसी तरीके से क्लासिफिकेशन कर दिया, लेट से वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स इस तरीके से कर दिया। अब ये हो जाने के बाद में फिर आपने ये किया है कि आपने अब लेट से इसमें स्क्वायर नंबर वन है, उस स्क्वायर नंबर वन को आपने फिर से अलग से बनाया है और उसका फिर फर्दर सब क्लासिफिकेशन वगैरह किया और उसमें जो है आपने और फर्दर डिटेल्स वगैरह डाली हैं। तो इस तरीके से आपने कई सारे मैप्स वगैरह बनाए हैं। कायदे से देखा जाए तो आ, एक बड़ा मैप ये हो गया, इस बड़े मैप का जो एक एक खांचा है उसके 25 मैप और हो गए, और उन 25 मैप्स में अब ये हर एक जो आपने खांचे का अलग से मैप बनाया है, डिपेंडिंग अपॉन कि किसमें कितने स्क्वायर्स हैं उसके बेसिस पे उतने, उतने हिस्से और हो गए। लेट से यहां पर तो 25 आपके खांचे बने, अब स्क्वायर नंबर ए जिसका आपने मैपिंग करी है, लेट से इसमें आपने 10 स्क्वायर बनाए थे तो उसके 10 मैप और बने होंगे, और उन दसों के दसों का फिर जो आपने फर्दर और ज्यादा डिटेल में आपने और ज्यादा एनालिसिस वगैरह किया। तो इस तरीके से जो है अपनी पूरी की पूरी मैपिंग वगैरह जो है की गई थी, इसका अपने को ध्यान रखना है। और इस तरीके से जो है बहुत डिटेल में आपने मैप्स वगैरह बना के तैयार किए थे। इनकी फोटोग्राफ देख लेते हैं। ये आपने पूरा का पूरा जो शहर है, ये पूरा का पूरा जो शहर है इस तरीके से आपने अलग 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 स्क्वायर्स में बना दिया। देख लीजिए, ये आपका स्क्वायर नंबर ए हो गया, ये आपका स्क्वायर नंबर बी हो गया, ये सी हो गया, ये डी हो गया। इस तरीके से अलग अलग स्क्वायर्स आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल रहे हैं। एनसीईआरटी से ली गई फोटोग्राफ है, आप चाहें तो उसको वहां पर भी देख सकते हैं। तो ये जो है ये आपका पूरे के पूरे शहर का मैप हो गया, इसके ऊपर आपने इस तरीके से स्क्वायर्स वगैरह बना के क्लासिफिकेशन या डिवीजन कर दिया। अब जो एक एक स्क्वायर आपने बनाया है, अब उस एक एक स्क्वायर के अलग अलग हिस्सों का जो है आपने फिर आ, या फिर जो एक एक स्क्वायर आपने बनाया उसका आपने फिर अलग से मैप बनाना शुरू किया और हर एक स्क्वायर का फिर आपने फर्दर सब क्लासिफिकेशन किया। मतलब ये कि यहां पर ये जो स्क्वायर नंबर ए है, अब इतने से हिस्से का आपने ये पूरा का पूरा जो है मैप तैयार कर दिया और उस छोटे से हिस्से के फिर अब अलग अलग जो हिस्से उसमें आ रहे हैं उन सबका जो है आपने डिटेल फिर एनालिसिस वगैरह इस तरीके से किया है। अब यहां पर जो ये एक एक हिस्सा वगैरह बना है, इस एक एक हिस्से का फिर आपने और फर्दर जो है सब क्लासिफिकेशन कर कर उसमें और जो, जो चीजें आ रही हैं वो सबकी सब आपने ड्रॉ कर दी हैं। इस तरीके से बहुत डिटेल में जो है आपने मैपिंग वगैरह करी है और उसका नतीजा निकला है। इस तरीके से आपको पूरे के पूरे विजयनगर अंपायर का जो है प्लान वगैरह मिल गया, उसकी एक एक जो बिल्डिंग्स वगैरह हैं उनकी आपने फिर डिटेल में एनालिसिस वगैरह करी है। जैसे ये मंदिर का अपना पूरा जो कॉम्प्लेक्स है उसका प्लान आपने बना लिया और बहुत डिटेल में जो है आपने इसको तैयार कर लिया। अब इससे हुआ क्या, ये सारे के सारे मैप बनाने के बाद में आपके पास अब जितना भी डॉक्यूमेंटेड स्ट्रक्चर था कि यहां पर ये चीज बनी हुई है, यहां पर ये चीज बनी हुई है, यहां से हमको ये कंघी मिली है, यहां से हमको ये थैला मिला है, यहां पर ये मंदिर का चैरियट बना हुआ है, यहां पर इसका गोपुरम है, ये सारा इंफॉर्मेशन आपके पास पहले से था और ये सारी की सारी मैपिंग वगैरह कर करा के आपने शहर के बहुत डिटेल नक्शे बना लिए, शहर के डिटेल नक्शे बना लिए और उसमें फिर अलग अलग बिल्डिंग्स के आपने मैप वगैरह तैयार कर लिए। फिर जितना भी आपके पास में डॉक्यूमेंटेड स्ट्रक्चर था उस सबको आपने नक्शों के ऊपर प्लॉट करना शुरू किया। इससे हुआ यह कि अब आपको अलग अलग जगह आपको कई सारी चीजें जो है उसकी रिकवरी में मदद मिली है, जैसे रोड्स वगैरह के, के, के आपके ट्रेसेस की रिकवरी में हो गई, या फिर जो अलग से आपके चलने के रास्ते थे, बाजार वगैरह थे, इनकी रिकवरी में आपको मदद मिली है। ठीक है जी, कैसे मिली है थोड़ा सा समझ लेते हैं। लेट्स से कि आपने नक्शे के ऊपर प्लॉट किया, आपको पता चल गया कि यहां पे आपका मंदिर है और उसके बाद में आपको पता चल गया कि यहां पर आपका बाजार है। अब मंदिर से बाजार तक जाने का कोई तो रास्ता होगा, तो आपने फिर अब सबसे सुगम मार्ग जो है वो देखना शुरू किया कि भाई सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस जो बनता है लेट से वो यहां से लेके यहां तक बनता है। मगर फिर आपने देखा कि लेट इस रास्ते में रोड इसलिए नहीं बन सकती कि यहां पे बीच में कहीं पहाड़ आ गया, तो फिर आप कौन सा रास्ता पकड़ोगे। फिर आप इस रास्ते को पकड़ने के लिए आपने इसके आसपास में देखा कि और क्या क्या ट्रेसेस मिले हैं। अब आपको लेट से यहां पर तीन चार दुकानों के ट्रेसेस मिल गए, तो फिर आपको समझ में आ गया कि होना हो यार यहाँ पे बाजार वगैरह लगता था और क्योंकि ये मंदिर से ये पास में है तो हाट वगैरह ये से होते हुए मंदिर जाने का रास्ता बनाया गया होगा, तो होना हो रोड वगैरह अपना कुछ इस तरीके से बनाया बनाया गया होगा। इस तरीके से आपने अपने परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन लगा लगा के नक्शों की मदद से और जो भी आपको चीजें वगैरह मिली थी उसकी मदद से शहर का जो है काफी हद तक खांचा तैयार कर लिया। रोड्स कहां से कहां जा रहे थे, बाजार कहां पे बनाए गए थे, पाथ कहां पर थे, इन सारी चीजों को जो है आपने तैयार कर लिया, इन सारी चीजों को जो है आपने मैप पे ड्रॉ कर लिया। इससे शहर का पूरा का पूरा जो प्लान है वो बनाने में मदद मिली और विजयनगर का जो शहर है या जो हम्पी का शहर है उसको रिक्रिएट करने में काफी ज्यादा आसानी हुई है। बाजारों के लोकेशंस को लोकेट करने के लिए आपने एक और चीज करी थी, जो आपको अलग अलग जो चीजें देखने को मिल रही थी, अलग अलग आपके जो पिलर्स वगैरह आपको देखने को मिल रहे थे बेसेस के या प्लेटफॉर्म्स वगैरह के, क्योंकि शहर तो ऐसा बर्बाद हो गया है, तो जो थोड़े बहुत आपके बेसेस बचे हुए हैं या कहीं पर कोई, कोई पिलर वगैरह बना हुआ है, तो पिलर किस तरीके से बना हुआ है, बेस कितना बड़ा है, कितना डेकोरेशन है, डेकोरेशन नहीं है, क्वालिटी क्या है, इन सब बातों के ऊपर से जो है आपने अंदाजा लगा लिया कि कहां पे मार्केट है, कहां पे बिल्डिंग जो है वो राजकाज के लिए इस्तेमाल होती थी, रॉयल बिल्डिंग थी, कहां पर जो है ऑर्डिनरी काम के लिए इस्तेमाल होने वाली बिल्डिंग थी, कहां पर जो है मंदिर की बिल्डिंग थी। और इस तरीके से आपने पूरे के पूरे विजयनगर अंपायर की जो है कहानी जो है उसको रिट्रेस कर लिया, पूरे के पूरे जो हम्पी का शहर है उसके गौरवशाली इतिहास को रिट्रेस करने में आप कामयाब हो पाए। तो जो नेक्स्ट टॉपिक हमारा आता है वो है questions in search of answers. ऐसे सवाल जिनके हमारे पास फिलहाल जवाब नहीं है या फिर ऐसे सवाल जिनके हम लोग जवाब तलाश रहे हैं। देखिए, बात यह है कि अगर आप किसी बिल्डिंग को जो सर्वाइव कर गई है, किसी भी हिस्टोरिकल या किसी एंशिएंट बिल्डिंग को जब आप देखते हो तो उसको किस तरीके से बनाया गया था, उसमें क्या मटेरियल लगाया गया था, किस तकनीक का इस्तेमाल कर कर उसको बनाया गया था, कितनी बड़ी वो थी, कितनी मैजेस्टिक वो थी, इन सारी बातों को देखकर आपको एक अंदाजा लग जाता है कि किसी जगह का या किसी स्पेस का आपने किस तरीके से ऑर्गेनाइजेशन किया था, किसी स्पेस का आपने जिस तरीके से ऑर्गेनाइजेशन किया था उससे आपको यह पता चल जाएगा कि अल्टीमेटली इस बिल्डिंग को बनाने का प्रयोजन क्या था, इसका यहां पर इस्तेमाल क्या था, यहां पे होता क्या था या क्या नहीं होता था। ये सारी चीजें आपको समझ में आएंगी। अच्छा जी, एग्जाम्पल देख लेते हैं इसके। जैसे कि अगर आप किलेबंदी को स्टडी करते हो, अगर आप फोर्टिफिकेशन देखते हो किसी शहर के आसपास कैसे किया गया था, उससे आपको दो बातें पता चलती हैं कि ये शहर मिलिट्रीली मिलिटरीली कितना ज्यादा प्रिपेयर्ड था, हमले वगैरह अगर होते हैं तो कितना ज्यादा तैयार था उन हमलों से लड़ने के लिए या उनको बर्दाश्त करने के लिए। प्लस इस शहर की डिफेंस रिक्वायरमेंट क्या थी। अगर एक शहर है वहां पर सिर्फ एक छोटे से लेवल की या बहुत कमजोर सी किलेबंदी देखने को मिलती है तो उससे दो बातें समझ में आती हैं कि ये शहर ना लड़ने के मूड में है, ना इसकी कोई खास डिफेंस रिक्वायरमेंट है, ये मानकर बैठा है कि आपका अगर लड़ाई वगैरह होती है तो हम या तो अबेंडन कर देंगे या छोड़ के भाग जाएंगे, या फिर ये मानकर बैठा है कि हमारी इतनी इंपॉर्टेंस नहीं है कि हम पे कोई हमला करेगा। इसी की जगह अगर एक पर्टिकुलर जगह है वहां पे दस तरीके की किलेबंदी करी गई है, मजबूत मजबूत आपने प्राचीर बनाए हैं, शानदार तौर पर जो है आपने पत्थरों का इस्तेमाल किया है और पूरा आप तैयारी करके बैठे हैं कि यहां से हमला हुआ तो ये कर देंगे, यहां से हमला हुआ तो ये कर देंगे, इस तरीके से। तो उससे समझ में आता है दो बातें कि आपने कितनी ज्यादा मिलिट्री प्रिपेयर्डनेस करी है और स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस कितनी ज्यादा है इस जगह की, और ये कितना ज्यादा जो है विलिंग है अपना लड़ने के लिए और इसकी डिफेंस रिक्वायरमेंट कितनी ज्यादा खास है या कितनी इंपॉर्टेंस है। इस तरीके से आपको अलग अलग जगहों पे जो कंस्ट्रक्शंस होते हैं, अलग अलग बिल्डिंग्स किस तरह से बनाई गई हैं, क्या टेक्निक का इस्तेमाल किया गया है, क्यों बनाई गई हैं, इन सब बातों से एक अंदाजा जो है इन बिल्डिंग्स के एनालिसिस में लग जाता है। अब अगर आप अलग अलग जगह बनी एक ही तरीके की बिल्डिंग्स को कंपेयर करोगे तो उससे अपने को यह समझ में आता है कि अलग अलग जगह पे एक ही प्रयोजन के लिए बनी हुई बिल्डिंग्स पे अलग अलग जगह का कल्चरल इन्फ्लुएंस क्या हुआ है। एक एग्जाम्पल लेते हैं, नॉर्थ में जो मंदिर बनते हैं वो अलग तरीके से बनते हैं, साउथ में जो मंदिर बनते हैं वो अलग तरीके से बनते हैं। करनी आपको अल्टीमेटली पूजा ही है, चाहे आप नॉर्थ में पूजा कर लें चाहे आप साउथ में पूजा कर लें, करनी आपने अल्टीमेटली पूजा है, मगर नॉर्थ का मंदिर अलग तरीके से बनेगा, साउथ का मंदिर अलग तरीके से बनेगा। तो काम उसका एक ही है, प्रयोजन उसका एक ही है, मगर बनाने का तरीका अलग है। तो इससे अपने को एक समझ में आती है बात कि साउथ का जो है कल्चरल इन्फ्लुएंस किस तरीके से पड़ा है मंदिर के कंस्ट्रक्शन पे, और नॉर्थ का जो है कल्चरल इन्फ्लुएंस किस तरीके से पड़ा है टेम्पल कंस्ट्रक्शन पे।
तो अगर अलग अलग जगहों पर बनी हुई बिल्डिंग्स को जिनको एक ही प्रयोजन या फिर एक ही काम के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, उनको अगर हम लोग कंपेयर करें तो फिर अलग अलग जगह पे बनाई जा रही उन बिल्डिंग्स के ऊपर उस जगह का क्या कल्चरल असर पड़ा है और क्या कल्चरल इन्फ्लुएंस है वो आपको समझ में आता है। साथ ही साथ आपको एक बात और समझ में आती है, एक ही तरीके की बिल्डिंग्स को जो अलग अलग जगह पे एक ही तरीके के प्रयोजन के लिए बनाई जा रही हैं, इनसे, इनके कंपेरिजन से आपको यह भी समझ में आता है कि अल्टीमेटली जो बिल्डर था या फिर जो पैटर्न था जो जिसने इसको बनवाया है वो क्या चीज यहां पर प्रोजेक्ट करना चाहता है, वो सेंट्रल आइडिया या वो सेंट्रल थीम क्या है जिसको यहां पे वो प्रोजेक्ट करना चाहता है। वो ये बताना चाहता है कि राजा पावरफुल है, वो ये बताना चाहता है कि राजा के पास बहुत पैसा है, वो ये बताना चाहता है कि राजा कितना ज्यादा जो है वो डेडिकेटेड है इस पर्टिकुलर ईश्वर के लिए या डेटी के लिए, या वो कुछ और बताना चाहता है। जो भी चीजें वो बताना चाहता है इन मंदिरों के या फिर इन बिल्डिंग्स वगैरह के एनालिसिस से, इनके कंपेरिजन से आपको काफी हद तक जो है समझ में आ जाती है। यहां तक तो अपने पास कुछ सवालों के जवाब हैं जो आप कंस्ट्रक्शन या फिर ये सारी चीजों को देखकर समझ सकते हैं। बट जो अपना टॉपिक है कि हम ऐसे सवालों के जवाबों की तलाश में हैं जो अब तक हमको नहीं मिले, तो वो सवाल हैं क्या? ये सवाल ये है कि भैया जो कॉमन लोग थे जो इन मंदिरों के आसपास रहते थे, इन बिल्डिंगों के आसपास रहते थे, इतने जो ये मैग्निफिसेंट और स्प्लेंडरस कंस्ट्रक्शंस आपको देखने को मिल रहे हैं, इन सभी चीजों के आसपास जो लोकल आदमी रहता था, जो आम जनमानस का आदमी था जो रहता था, वो इनके बारे में क्या सोचता था, इन स्ट्रक्चर्स के बारे में उसकी क्या राय थी। एग्जाम्पल के लिए दिल्ली के लोग हैं, वो इंडिया गेट के आसपास अब घूमने जाते हैं, राष्ट्रपति भवन देखते हैं, तो उनका क्या विचार है इन सारी बिल्डिंग्स के बारे में। उसी तरीके से अगर उस वक्त में इतने बड़े बड़े कंस्ट्रक्शंस हो रहे हैं, इतनी शानदार बिल्डिंग्स बनाई जा रही हैं जिनको देखकर हम लोग आज आश्चर्य कर रहे हैं कि ये कैसे बना दी, कितनी खूबसूरत हैं, कितना आर्किटेक्चर में श्रम लगा होगा, कितना पैसा खर्च हुआ होगा, तो एक सामान्य आदमी जिसके सामने ये सारी चीजें हो रही होंगी, जिसके आस जो इन सारी चीजों के आसपास रहता होगा, आखिर उसके क्या विचार थे इन चीजों के बारे में, इन स्ट्रक्चर्स के बारे में वो क्या सोचता था, उनके क्या आइडियाज थे। ये कुछ सवाल हैं जिनके शायद हमारे पास कभी जवाब नहीं आ पाएंगे। इसी तरीके से अगर कुछ और सवाल हम लोग पूछें कि आखिर इन बड़े बड़े मंदिरों को बनाया किसने, राजा खुद तो पत्थर उठाने आया नहीं होगा, किसी ने तो मजदूरों ने काम किया होगा, तो वो मजदूर कौन थे जिन्होंने इन स्ट्रक्चर्स को बनाया, वो लोग कहां से आए थे। इसी तरीके से इसको पूरे के पूरे स्ट्रक्चर्स को बनाने का जो प्लान है वो किसने बनाया होगा, किसी ने कोई कोई ना कोई आर्किटेक्ट तो बैठा होगा जिसने पहले नक्शा खींचा होगा और उस नक्शे के बेसिस पर फिर उसने कंस्ट्रक्शन वगैरह जो है शुरू हुआ होगा। आज भी कंस्ट्रक्शन इसी तरह से होता है, पहले आप नक्शा बनाते हो, नक्शा बनने के बाद में फिर उसके ऊपर जो है कंस्ट्रक्शन होता है। तो प्लान किसी ने तो किया होगा इसको, ऐसा तो है नहीं कि आप ईंट पत्थर लेकर आए और शुरू हो गए, आपने पहले कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्लानिंग करी होगी। इसी तरह से ये जो कंस्ट्रक्शन जब हो रहा था, पूरा नहीं हुआ था, इसका सुपरविजन कौन कर रहा था, ठेकेदारी यहां पे कौन कर रहा था, और ये सारे मंदिर बनाने के लिए या सारी बिल्डिंगें बनाने के लिए मैजेस्टिक आपके जो कंपोजिशंस आपने बना के तैयार किए हैं, इसके लिए बिल्डिंग मटेरियल जो है वो कहां से आया एंड इसको किस तरीके से यहां तक लाया गया, जहां से भी लाया गया था, ट्रांसपोर्टेशन वगैरह जो है किस तरीके से किया गया।
ये कुछ ऐसे सवाल हैं जिनके जवाब आपको सिर्फ स्ट्रक्चर का एनालिसिस वगैरह कर कर नहीं मिलने वाला। अगर आप ये सोच रहे हैं कि स्ट्रक्चर की एनालाइजिंग कर लेंगे और उसके बेसिस पर आपको ये स्ट्रक्चर जो ये सारे जवाब दे देगा, तो ऐसा नहीं होने वाला, ये चीज नहीं हो पाएगी। ये बात तो ये कुछ ऐसे सवाल हैं जिनके जवाब अपने को स्ट्रक्चर का एनालिसिस वगैरह कर कर नहीं मिल सकते। अब इस इन जवाबों का पूरी तरह से शायद हम लोग कभी जान भी ना पाए, मगर कुछ हद तक अगर हम लोग इनके बारे में इन फर्दर स्टडी करना चाहते हैं तो उसका फिर एक ही तरीका है, आपके जो इंस्क्रिप्शंस आपको मिल रहे हैं उन सोर्सेस पे, या जो लिटरेचर में जिक्र मिल रहा है उन पर, या जो दंत कथाएं चलती हैं, जो ओरल ट्रेडिशंस हैं उनमें आप और ज्यादा फर्दर एनालिसिस वगैरह करें तो शायद आपको इनमें से कुछ सवालों के सेटिस्फैक्ट्री या सही सही जवाब मिलने की उम्मीद हो सकती है। अब हम लोग आते हैं इस चैप्टर के नेक्स्ट और लास्ट टॉपिक के ऊपर, जिसमें हम लोग टाइमलाइंस वगैरह देखेंगे और जो मेजर डेवलपमेंट हुआ है उसको एक सीक्वेंस में जमाने की कोशिश करेंगे। तो मेजर जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हुए थे उन पर बात कर लेते हैं। 1200 से 1300 के बीच में आपका जो पहला डेवलपमेंट हुआ था वो था दिल्ली सल्तनत की स्थापना होती है 1206 में। 1300 से 1400 के बीच में विजयनगर अंपायर की स्थापना होती है 1336 में। 1336 के आगे लगा हुआ है क्वेश्चन मार्क, इसका मतलब यह है कि डेट अनसर्टेन है, हो सकता है 19-20 का फर्क हो, 10 साल शायद पहले हो गई हो, 10 साल बाद में हो गई हो, हो सकता है 1336 में ना हो कि 35 में हो गई हो, 37 में या 38 में हो गई हो, डेट अनसर्टेन है। मगर क्योंकि काफी सारे सोर्सेज से आपको अलग अलग जानकारियां मिलती हैं तो हिस्टोरियंस इस पर्टिकुलर एक डेट के ऊपर एक मत है आज की तारीख में, बट कंफ्यूजन अभी भी बना हुआ है। हो सकता है कल को और कोई डॉक्यूमेंट मिल जाए जिससे पता चल जाए कि डेट कुछ और थी, हो सकता है 10 साल या 20 साल आगे बन जाए, या हो सकता है 10 या 20 साल पीछे चला जाए, मगर इतना पता है कि 1300 से 1400 के बीच में विजयनगर अंपायर की स्थापना हुई थी। क्वेश्चन मार्क का मतलब जो 1336 के आगे लगा हुआ है, कंफर्म नहीं कह सकते कि 1336 में ही हुआ हो, थोड़ा बहुत 19-20 का फर्क हो सकता है, मगर फिलहाल जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब मिले हैं उसके बेसिस पे हिस्टोरियंस इस पर्टिकुलर डेट को मानते हैं विद कंफ्यूजन। अगला आता है establishment of Bahmani kingdom. Bahmani kingdom की स्थापना होती है 1347 में और जौनपुर, कश्मीर और मदुरा में जो है सल्तनत वगैरह जो है उनका एस्टेब्लिशमेंट होता है। 1400 से 1500 के बीच में बात करेंगे तो उड़ीसा में 1435 में गजपति किंगडम की स्थापना होती है, इनके बारे में हम लोगों ने बात करी है अभी। इसके बाद में गुजरात में और मालवा में सल्तनत वगैरह बनती हैं और अहमदनगर, बीजापुर और बेरार में 1490 में जो है सल्तनत वगैरह इमर्ज करती हैं। 1500 से 1600 के बीच की अगर बात की जाएगी तो गोवा का जो है कॉन्क्वेस्ट पुर्तगालियों के द्वारा कर लिया जाता है। 1510 में जो पुर्तगाली हैं वो गोवा वगैरह को जीत लेते हैं। इसके बाद में बहमानी किंगडम जो है वो भी 1500 से 1600 के बीच में आपका कोलैप्स कर जाती है। गोलकुंडा की जो सल्तनत है उसका इमरजेंस होता है 1518 में। और सबसे बड़ी बात या जो सबसे डिसाइसिव चीज होती है जिसका हिंदुस्तान पे आज तक असर आपको देखने को मिलता है, मुगल अंपायर की स्थापना 1526 में बाबर के द्वारा की जाती है। ये कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं विजयनगर अंपायर के उत्थान से लेकर पतन तक के बीच में जो घटे हैं। अब इसके बाद में जो आपके मॉडर्न टाइम पीरियड में विजयनगर या हम्पी से रिलेटेड इंप्रूवमेंट डेवलपमेंट्स वगैरह हुए हैं उसके बारे में हम लोग बातचीत करेंगे। नेक्स्ट जो आता है वो है landmarks in the discovery and conservation of Vijayanagar. तो विजयनगर अंपायर की बात कर लें या फिर आपका विजयनगर के जो, जो शहर है जिसको हम लोग हम्पी के नाम से जानते हैं, उसके डिस्कवरी से लेके उसके कंजर्वेशन तक का जो पूरा प्रोसेस रहा है, उसमें जो इंपॉर्टेंट लैंडमार्क्स आए इस पूरे सफर में जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सेलिएंट फीचर्स हैं उनके बारे में हम लोग थोड़ी बातचीत कर लेते हैं। पहला, 1800 में कॉलिन मैकेंजी जो है हम्पी विजिट करते हैं या फिर विजयनगर जो सिटी है उसको विजिट करते हैं। 1856 में अलेक्जेंडर ग्रीनलॉ ने यहां पे पहली डिटेल फोटोग्राफ्स वगैरह ली हैं आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स एट हम्पी पे। हम्पी पे जितने भी आपको आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स वगैरह मिले हैं, टूटे हुए मंदिर हो गए, विरूपाक्ष टेम्पल हो गया, इसके अलावा पंपा देवी की श्राइन हो गई, इधर उधर जो आपके बिखरे हुए और भी जो थोड़े बहुत मॉन्यूमेंट्स हैं, कैनल्स हो गए, आपका जो पूरा का पूरा टैंक हो गया जो हमको मिला था, इन सारी चीजों की जो है डिटेल फोटोग्राफ्स वगैरह पंद्रह अठारह सौ छप्पन में अलेक्जेंडर ग्रीनलॉ ने खींचना शुरू करी और अलग अलग दुनिया में बैठे हुए आर्कियोलॉजिस्ट वगैरह को भेजना शुरू करी। यहां से अब हम्पी ना आए बिना भी आर्कियोलॉजिस्ट जो है इसकी फोटोग्राफ्स का डिटेल एनालिसिस कर कर अपना कुछ ना कुछ अजम्पशन वगैरह या अपना कुछ ना कुछ जो भी व्यूज वगैरह हैं वो देने लगे। 1876 में जेएफ फ्लीट जो है उन्होंने टेम्पल वॉल्स के ऊपर जो मंदिर यहां पे मिले हैं उनके ऊपर जो भी आपके इंस्क्रिप्शंस हैं उनकी डॉक्यूमेंटिंग शुरू करी, उनके बारे में डॉक्यूमेंट्स वगैरह बनाना शुरू किया, उनके बारे में रिकॉर्ड रखना शुरू किया। 1902 में जॉन मार्शल की लीडरशिप में इस पूरे के पूरे जो हम्पी शहर का कंजर्वेशन जो है वो शुरू होता है और फाइनली 1986 में आप हम्पी को वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो है यूनेस्को डिक्लेयर कर देता है। यूनेस्को ये बोलता है कि ये सिर्फ हिंदुस्तान के लिए नहीं, पूरे के पूरे दुनिया के लिए इंपॉर्टेंट है कि हम्पी शहर जो है इसका कंजर्वेशन किया जाए। तो यूनेस्को के द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर कर कर इसके कंजर्वेशन में जो है मदद करवाई जाती है। यूनेस्को यूनाइटेड नेशंस की एक संस्था है जो कल्चर वगैरह से रिलेटेड मॉन्यूमेंट्स वगैरह के प्रिजर्वेशन के लिए काम करती है। तो इस तरीके से हम्पी जो है दुनिया के नक्शे पर, पटल पर निकल कर आता है, एकदम से उभरता है और विजयनगर एम्पायर की गौरवशाली गाथा का जो है एक जीता जागता सबूत बनकर आज की तारीख में खड़ा हुआ है। चैरियट का वो जो आप मंदिर का जो चैरियट है वो देख लें, या फिर जो gopurams वगैरह मिले हैं वो देख लें, या बाकी सारी चीजें देख लें, ये सिर्फ एक ही बात बताती है कि हिंदुस्तान में गुजरे हुए कुछ राजा ऐसे रहे हैं जिन्होंने एज सच डिस्ट्रक्शंस नहीं किए, इस तरीके के इन्वेजन्स वगैरह नहीं किए, मगर लड़ाइयां लड़ना पड़ी आपको, कंस्टेंटली मिलिट्री वॉरफेयर करना पड़ा, सब हुआ, मगर उसके बाद भी जहां पर आप कर सकते थे आपने वहां पे कंस्ट्रक्शन किया है, इंप्रूवमेंट किया है, काफी ज्यादा आपने लोगों की जिंदगियों में भलाइयां करी हैं, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली ऐसी मैजेस्टिक बिल्डिंग्स बनाई हैं जो आज तक दुनिया को इंस्पायर करती हैं, आज तक दुनिया को आश्चर्यचकित करती हैं कि आखिर कैसे हमारे जो पूर्वज थे, हमारे जो पुरखे थे, इस तरीके के और इंस्पायरिंग कंस्ट्रक्शंस, इस तरीके के मार्वलस कंस्ट्रक्शन से आर्किटेक्चर कर गए, पत्थर के ऊपर कलाकारी कर गए। इसको इस तरीके से कहना ज्यादा उचित रहेगा कि पत्थर के ऊपर चित्रकारी कर गए, और ऐसी चित्रकारी जिसमें गलती की कोई संभावना नहीं थी।
तो इसी के साथ में विजयनगर एम्पायर का जो आपका चैप्टर है या फिर जो थीम नंबर सेवन है वो खत्म होती है, और इसी के साथ में हिस्ट्री का जो टर्म वन का सिलेबस है वो भी आपका पूरा होता है। तो आज की तारीख में हमारा जो पूरा का पूरा सिलेबस था जिसकी शुरुआत हम लोगों ने करी थी आपकी हड़प्पन सिविलाइजेशन के साथ में, ये छह चैप्टर्स आपके आज पूरे हो जाते हैं, पूरा आपका सिलेबस जो है कंप्लीट होता है। आ, सारा का सारा सिलेबस, ये जो आपके लेक्चर्स वगैरह बनाए गए हैं एनसीईआरटी से बनाए गए हैं, तो इन लेक्चर्स को देखने के बाद आपको अलग से एनसीईआरटी देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मुझे उम्मीद है आपने पहले के सारे लेक्चर्स वगैरह देख लिए होंगे, सब कुछ अच्छे से प्रिपेयर कर लिया होगा, बढ़िया तरीके से आप रिवीजन वगैरह कर रहे होंगे। इन लेक्चर्स को भी आप देखकर खत्म करिए और इसके बाद इनका लगातार आप रिवीजन करते रहिए। अलग से आपको एज सच और कोई चीज पढ़ने की जरूरत नहीं है, एनसीईआरटी भी देखने की जरूरत नहीं है। इतना आप कर कर जाएं, मोर देन इनफ होगा, आप बहुत बढ़िया तरीके से परफॉर्म कर पाएंगे, अच्छे से आप जो है अपने टेस्ट पेपर्स में परफॉर्म कर सकते हैं, अपने टर्म वन के एग्जाम में बढ़िया तरीके से आप कर पाएंगे। So on this note I would be calling it the day and would be congratulating you all for being in this journey of this entire syllabus. Next जो आपका टर्म टू का सिलेबस है जल्दी हम लोग शुरू करेंगे। उसके पहले हम लोग कुछ आपके एमसीक्यूज वगैरह सॉल्व करेंगे, कुछ और चीजें देखेंगे, कुछ आपके डाउट्स वगैरह हैं तो वो भी आप पूछ सकते हैं। But from my side syllabus आपका आज पूरी तरीके से खत्म है, स्प्लंटर्ड है एंड ब्लंटर्ड है। बिफोर कंक्लूडिंग, आप लोग Magnet Brains की हमारी वेबसाइट को विजिट करें, यहाँ पर आपको सारा का सारा टर्म वन से लेके क्लास वन से लेके क्लास ट्वेल्व तक का सारा सिलेबस फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। जो भी सब्जेक्ट आप पढ़ना चाहते हैं आपको यहाँ पे detail lectures free of cost मिल जाएंगे। बढ़िया तरीके से आप पढ़कर अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर सकते हैं, अच्छा नॉलेज गेन कर सकते हैं और अपनी लाइफ में बढ़िया कर सकते हैं। So on this note, calling it the day, concluding the lecture. ध्यान रखें, पॉजिटिव रहें, पढ़ते रहें, अच्छे से एग्जाम दें, बिल्कुल ना घबराएं, बढ़िया तरीके से प्रिपरेशन कर कर जाएं, लेक्चर्स देखें और इनकी मदद से आई कैन गारंटी यू हर एक बच्चा जो जो इन वीडियोस को सिंसियरली देख रहा है बहुत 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 बढ़िया परफॉर्मेंस, अपनी एक्सपेक्टेशन से ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस करेगा। थैंक यू, जय हिंद।